तो जरूरी है। और चैट्स थोड़ी सी बड़ी भी कर दीजिएगा। A very very good afternoon to all my dear students. अगर आपको ऑडियो वीडियो क्लियर है तो एक बार मुझे येस या थम्स अप भेज दीजिए ताकि आज के इस अमेजिंग सेशन को हम शुरू करें। हेलो अध्ययनता, पूजा, सनी, अविशी, नामबिलाय, Samrat, Sachin, Payal, matrix man, Aditi, Tabassum, all clear? Audio video बिल्कुल क्लियर है? ठीक है, थोड़ी सी चैट्स एनलार्ज कर दीजिए। चलिए स्टूडेंट्स, तो आज का क्लास बड़ा मजेदार होना है, छोटी सी क्लास होने वाली है। BIODIVERSITY AND CONSERVATION एक बड़ा प्यारा सा चैप्टर है जिसको हम वन शॉट में आज देखेंगे। कल हमने ऑर्गेनिजम्स एंड पॉपुलेशंस पढ़ लिया था और जल्द ही हम एनवायरमेंटल इश्यूज और इकोसिस्टम को भी करेंगे और उसके साथ हमारा Botany कंप्लीट होगा। ठीक है, strategies plant breeding recorded form में प्लेलिस्ट में आपको एक आध दिन में मिल जाएगा। हमने पूरे Botany का लाइव लिया है one shot, reproduction in organism, microbes और स्ट्रैटेजीज, ये तीन मैं आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में पब्लिश कराऊँगी। मोना कह रही है हाय गुरुमा, वांटेड टू थैंक यू, आपकी मॉर्फो एंड एनाटॉमी की ट्रिक के बाद ऐसा लगता है कि NCERT रट गई है। I am very very happy to hear this my dear. ये Tricks बहुत हेल्प करती हैं, अगर हम इन्हें बार बार यूज करें तो ये हमारे दिमाग में सेट हो जाती है। ठीक है, चलिए स्टार्ट करें। पांचाल, ब्लैक ब्यूटी, एकता, एवरीबडी, चलो आ जाओ। तो BIODIVERSITY AND CONSERVATION ecology का सबसे छोटा चैप्टर है, सबसे प्यारा चैप्टर है, पर चार से पाँच क्वेश्चंस आते हैं, यानी जबरदस्त स्कोरिंग चैप्टर है। तो इन्वेस्टमेंट कम, मुनाफा ज्यादा, यानी फायदा ही फायदा। आ जाओ शुरू करते हैं। NCERT ओपन करके रखना और जो मैं कह रही हूं उसे ध्यान से सुनिएगा। देखिए, biodiversity का मतलब क्या होता है? डाइवर्सिटी मतलब भिन्नता। लिविंग वर्ल्ड में जो भिन्नताएँ हैं, यानी इतनी ढेर सारी स्पीशीज हैं। लिविंग वर्ल्ड में भी हमने टर्म पढ़ा था biodiversity, और लिविंग वर्ल्ड में लिखा था number and type of species on earth. जितनी भी अर्थ पर टोटल नंबर और स्पीशीज, प्रजातियों का प्रकार है, उसे biodiversity बोलते हैं। तो हम पहले biodiversity की बात करेंगे और फिर हम करेंगे उसको सहेजने की यानी conservation की बात। हमें biodiversity क्यों सहेजना है, कैसे सहेजना है, वो सब कुछ हम बात करेंगे। ठीक है, चलो आ जाओ स्टार्ट करते हैं। अब सबसे पहले NCERT में फर्स्ट पेज पर कुछ स्पीशीज के नंबर्स दिए हुए हैं। आज इसे ट्रिक से याद करा देती हूँ। एक हल्का सा आइडिया है, रटने की कोई जरूरत नहीं है। बेस्ट फ्रेंड आओ, बेस्ट फ्रेंड आओ, यानी सबसे पहले बीटल्स, फिर फिशेस, फिर एंट्स और ऑर्किड्स। इनकी स्पीशीज कितनी है पृथ्वी पर वो नाम दिया है। मैंने डिसेंडिंग ऑर्डर में लिख दिया है तीन लाख अट्ठाईस हजार और ये दोनों की बीस हजार बीस हजार स्पीशीज होती हैं। तो एक हल्का सा आइडिया लग जाएगा और आप चार में से एक आंसर पक्का निकाल लेंगे। ठीक है, आगे बढ़ जाएं। The that random guy, love the way you taught plant kingdom, thank you, I am happy. चलो आगे बढ़ जाएं। आज महा रिवीजन में एवोल्यूशन चैप्टर में करा चुकी हूँ, जिसको वहां से रिवाइज करना है कर सकते हो, और पॉडकास्ट आई होप आप लोगों को हेल्प कर रहा है। अब आगे बढ़ते हैं। अब BIODIVERSITY का मतलब है ऑल लेवल्स पर जो भिन्नताएं हैं। ऑल लेवल्स का क्या मतलब है, यहां से बहुत क्वेश्चन बनता है, इस टॉपिक से बहुत क्वेश्चन आता है स्टूडेंट्स, समझो। सबसे पहला जेनेटिक डाइवर्सिटी। जेनेटिक डाइवर्सिटी का मतलब स्पीशीज सेम है फिर भी जेनेटिक्स अलग अलग है। भाई हमारी भी तो सबकी स्पीशीज सेम है, फिर भी क्रॉसिंग ओवर जो होती है गैमीट बनते टाइम, उसके कारण हम सब एक दूसरे से अलग हैं, ये जेनेटिक डाइवर्सिटी है। तो जेनेटिक डाइवर्सिटी का क्या मतलब है, जीन लेवल पर भले ही स्पीशीज सेम है, जीन लेवल पर जो भिन्नताएं हैं, इसको हम कैसे याद रखेंगे, इस पे बहुत क्वेश्चन आते हैं। इसकी ट्रिक है रीमा डिड पीसीआर। रीमा यानी राइस एंड मा मतलब मैंगो, तो राइस और मैंगो, राइस और मैंगो में क्या लिखा है NCERT में, ध्यान से समझिएगा। मैंगो की एक हजार से ज्यादा वेराइटीज हैं और चावल की पचास हजार से ज्यादा वेराइटीज हैं। चावल की मोर देन पचास हजार वेराइटीज हैं, मतलब स्पीशीज तो सेम है, सारी की सारी ओराइजा सटाइवा है, लेकिन वेराइटीज अलग हैं। और मैंगो की वन थाउजेंड वेराइटीज हैं, सब मैंजीफेरा इंडिका है, सबकी स्पीशीज सेम है लेकिन वेराइटीज अलग हैं। तो रीमा पचास हजार से ज्यादा और हजार से ज्यादा, ठीक है। अब रीमा डिड पीसीआर, आर का मतलब रोवोल्फिया वॉमिटोरिया, रोवोल्फिया वॉमिटोरिया जो पेड़ है जिससे रेजरपाइन मिलता है, केमिकल रेजरपाइन, तो आर से रोवोल्फिया वॉमिटेरिया, आर से रेजरपाइन। इसके कई सारी वेराइटीज हैं यानी सब स्पीशीज हैं, जिनमें रेजरपाइन की पीसी यानी पोटेंसी और कॉन्सेंट्रेशन अलग अलग है। तो ये जेनेटिक डाइवर्सिटी के एग्जाम्पल है, डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, आपको दे देंगे these are examples of genetic ecological species, तो आपको जेनेटिक डाइवर्सिटी लगाना है, ऐसे करके क्वेश्चन आता है, ठीक है। ये कौन सी क्लास है, इलेवेंथ या ट्वेल्थ? ओम neet 2023 तो नहीं देने वाले हो भाई, नहीं तो मुझे हार्ट अटैक आ जाएगा। ये ट्वेल्थ क्लास का चैप्टर है, आज तो बहुत थोड़ा सा टाइम लगेगा, डोंट वरी अद्यंता, आपका महा रिवीजन है ऑर्गेनिक का, मैं बहुत जल्दी छोड़ दूंगी, डोंट वरी, ठीक है। छोटा सा चैप्टर है, चलो आ जाओ। सो, अब आ जाओ स्पीशीज डाइवर्सिटी। स्पीशीज डाइवर्सिटी मतलब अलग अलग स्पीशीज की बात कर रहे हैं, स्पीशीज लेवल। जैसे एम्फीबियन जो है, एम्फीबियन, वेस्टर्न घाट जो है, वेस्टर्न घाट और ईस्टर्न घाट, ईस्टर्न घाट वो वेस्ट बंगाल वाला समुद्री एरिया और वेस्टर्न घाट मतलब ये गुजरात वाला जो तट है। तो एम्फीबियंस की ज्यादा नंबर ऑफ स्पीशीज, ज्यादा तरह की स्पीशीज वेस्टर्न घाट में मिलती है देन ईस्टर्न घाट। ये स्पीशीज डाइवर्सिटी का एग्जाम्पल है। हमें आना चाहिए रीमा डिड पीसीआर, ये जेनेटिक डाइवर्सिटी का एग्जाम्पल है, और एम्फीबियन की स्पीशीज को तुलना जो कर रहे हैं स्पीशीज डाइवर्सिटी। Now ecological diversity का क्या मतलब है? देखो जैसे हम इंडिया की बात करें, इंडिया की, तो इंडिया में रेगिस्तान भी है, रेन फॉरेस्ट भी है जहां लगातार बारिश होती है, मैनग्रोव वेजिटेशन दलदल वाला सुंदरबंस भी है, कोरल रीफ्स यानी समुद्र तट भी है, एस्चुरी, वेटलैंड, एल्पाइन यानी जहां बर्फ ही बर्फ है, यानी हमारे में कई तरह के इकोसिस्टम्स हैं। जबकि जो स्कैंडिनेवियन कंट्रीज हैं वहां ठंडी ठंड रहती है जैसे नॉर्वे, तो वहां एक सा ही इकोसिस्टम है, बस उसी तरह के ही पेड़ जानवर मिलेंगे, हमारे में भिन्न भिन्न तरह के मिलेंगे। तो ये इकोलॉजिकल, इकोसिस्टम लेवल पर इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी का एग्जाम्पल है। तीनों डाइवर्सिटी खत्म हो गई अच्छे से, genetic diversity, species diversity and ecological diversity done हो गई, ठीक है। सिमरन, हेरी मेरी, इज इट क्लियर? चलो आ जाओ, अब नेक्स्ट आ जाते हैं अपन, इसमें कुछ नहीं है ज्यादा। अब कितनी स्पीशीज है पृथ्वी पर और इंडिया में कितनी है, आ जाओ समझते हैं। देखो इसको ऐसे समझो, एक साइंटिस्ट हुए थे रॉबर्ट मे, ठीक है, उन्होंने कहा था रॉबर्ट मे ने, रॉबर्ट मे ने कि सेवन मिलियन स्पीशीज टोटल हैं, पर उन्होंने कहा था केवल ट्वेंटी टू परसेंट हैं जो खोजी गई हैं, डिस्कवर्ड है। ट्वेंटी टू, देखो अगर मैं इसकी फिफ्टी परसेंट निकालूं तो थ्री पॉइंट फाइव होता है और ट्वेंटी फाइव परसेंट निकालूं तो वन पॉइंट सेवन फाइव होता है, पर ये ट्वेंटी टू परसेंट और थोड़ा कम कर दो, यानी वन पॉइंट फाइव मिलियन स्पीशीज हैं अभी तक जो खोजी गई हैं। तो one point five million total plant animal की स्पीशीज हैं जो अभी तक खोजी गई हैं। ये हमें आई यू सी एन, इसका फुल फॉर्म आना चाहिए, इंटरनेशनल यूनियन है ये for conservation of nature and natural resources, international union for conservation of nature and natural resources, ठीक है, ट्वेंटी टू परसेंट खोजी गई हैं। अब इसमें हमें ये दिया गया है कि वन सेकेंड, यस ये रहा रॉबर्ट में सेवन मिलियन स्पीशीज टोटल है। अब इन्होंने हमें क्या कहा है कि सत्तर प्रतिशत से ज्यादा स्पीशीज एनिमल्स की हैं, सत्तर प्रतिशत से ज्यादा स्पीशीज एनिमल्स की हैं। और प्लांट्स में अगर हम बात करें जिसमें algae, bryophyte, pteridophyte, gymnosperm, angiosperms, fungi आते हैं, ये ट्वेंटी टू परसेंट है। देखो मैं याद रखने का तरीका बताती हूँ, पेड़ ज्यादा या जानवर ज्यादा, ऐसे याद रखो। मेरे घर में पेड़ ज्यादा या जानवर? गार्डन है तो अलग बात है, चलो इस कमरे की बात करें तो जानवर तो बहुत सारे हैं, मैं भी एक जानवर हूँ, ह्यूमन, कीड़े हैं, मकड़ी है, इस कमरे में नहीं है, एक बात कह रही हूँ, छिपकली हो सकती है। तो जानवर हमेशा ज्यादा होते हैं बजाय पेड़ों के। कैसे याद रखोगे इसको? ऐसे याद रख लो, देखो यार पेड़ भाग नहीं सकते, बचाव नहीं कर सकते, तो पेड़ जल्दी शिकार हो जाएँगे, ऐसे याद रख लेना। तो जानवर ज्यादा होते हैं बजाय पेड़ों के, और जानवरों में भी इनवर्टिब्रेट्स मोर देन वर्टिब्रेट्स होंगे नेचुरली, क्योंकि हमें पता है कि लार्जेस्ट फाइलम ही आर्थ्रोपोडा इनवर्टिब्रेट है और लार्जेस्ट क्लास इंसेक्टा है। तो हर 10 में से 7 जानवर जो हैं वो इंसेक्ट्स हैं, यानी 70% से ज्यादा जो हैं वो इंसेक्ट्स होते हैं, इंसेक्ट्स यानी हर 10 जानवर में से 7 इंसेक्ट्स हैं। ये सब डेटा मेरे साथ साथ नोट करते जाना, ठीक है। You make botany easy and fun, thank you, thank you, thank you. चलो ठीक है। सो मैंने क्या कहा कि पेड़ कम है, जानवर ज्यादा है, और जानवर में भी इनवर्टिब्रेट ज्यादा है बजाय वर्टिब्रेट के, और, अम, अ, हर 10 जानवर में से 7 इंसेक्ट होते हैं। चलो अब आ जाओ, आगे बढ़ते हैं। अब ये तो एक जनरल सी लाइन है, इसको छोड़ देते हैं अभी। अब देखो ये कुछ पाई चार्ट्स बने हुए हैं, ये बड़े इंपॉर्टेंट है, एज इट इज क्वेश्चन आता है। देखिए मैं इसको ट्रिक से याद करा देती हूँ। पहली ट्रिक है India is one of most modern countries, India is one of modern countries, modern countries. तो इंडिया यानी सबसे ज्यादा इंसेक्ट्स हैं, फिर अदर ग्रुप्स हो गए, फिर उनसे कम मोलस्क है, और सबसे कम क्रस्टेशियन है चारों में। तो इंसेक्ट, मोलस्क, क्रस्टेशियन और अदर मतलब इनके अलावा सारे। तो ये हमें serial order decreasing increasing fill in the blank आना चाहिए। नाउ यहां पर हमारी ट्रिक है फेसबुक पे राम, फेसबुक पे राम। सो फेसबुक पे राम, ठीक है, फेसबुक पे राम। ये मैंने यहाँ पे ट्रिक्स लिख दी, आपको पीडीएफ में मिल जाएगा, आपको सब कुछ पीडीएफ में मिल जाएगा। चलो अब third, third Angad is a fun guy, यानी सबसे ज्यादा अंगद यानी एंजियोस्पर्म, फन गाय मतलब फंजाई, और आलिया मतलब algae, most famous and likeable यानी मॉसेस, फर्न्स एंड लाइकन्स, ठीक है। सो ये हो गया अंगद, अंगद यानी सबसे ज्यादा angiosperms, then fungi, then Alia यानी algae, most mosses, fun ferns and lichens likeable, ठीक है, हो गया क्लियर। मैं किस ब्रांच की स्पेशलिस्ट हूं? वैसे तो भी मैं bio की स्पेशलिस्ट हूं आपके लिए, पर वैसे मैं गायनेक हूं, एमएस गायनी एंड ऑब्स्टेट्रिक्स, और अब मैं सुपर स्पेशलिस्ट हूं आईवीएफ, इनफर्टिलिटी सुपर स्पेशलिस्ट। चलिए आइए आगे बढ़ जाएं, ये पाई चार्ट्स हो गए। अब नेक्स्ट, ये कह रहे हैं कि ये जो हम सेवन मिलियन कह रहे हैं ना, इसमें प्रोकैरियोट्स को इंक्लूड नहीं किया है हमने। क्यों नहीं इंक्लूड किया स्टूडेंट्स? प्रोकैरियोट को इंक्लूड करेंगे तो अकेले उनका नंबर ही मिलियंस में हो जाएगा, ना जाने कितने बैक्टीरिया हैं, इनको हम कल्चर नहीं कर सकते, कन्वेंशनल टैक्सोनॉमिक मेथड से हम इनको गिन नहीं सकते हैं, तो इनको इस सेवन मिलियन में नहीं डाला गया है। अब ये इंपॉर्टेंट डेटा है, सब लोग लिख लेना NCERT में, साइड में कुछ टिप्स दूंगी मैं। पूरी दुनिया के एरिया का इंडिया में 2.4% एरिया है, लेकिन अगर हम डाइवर्सिटी की बात करें, कितने प्रकार की स्पीशीज हैं, तो 8.1% है। ये काफी होता है, एरिया बहुत कम है हमारा। पूरी दुनिया में अगर 100 किलोमीटर स्क्वायर है तो हमारे पास 2.4 किलोमीटर स्क्वायर है, मतलब बहुत कम एरिया है। पर उतने से एरिया में हमारे पास जो भिन्नताएं हैं स्पीशीज की, वो अगर टोटल 100 स्पीशीज हैं तो 8.1 इंडिया में है। इसे देखो कैसे याद रखोगे, दो दो का डबल चार, टू फोर जा एट, टू फोर जा एट और शगुन का एक रुपए, शगुन का एक रुपए, तो दो चार, टू फोर जा एट और शगुन का एक रुपए। ठीक है, हो गया, क्लियर है सबको? चलो शशिकला मैम आपको मेरी शादी में आना है, अच्छा भाई कार्ड भेज देना, आ जाऊंगी। ठीक है, neet वाले दिन ही तो नहीं आऊंगी, उस दिन तो आपका भी neet तक तो थोड़ा बिजी हूँ क्योंकि शूट्स लेना है, आप लोगों का रिवीजन कराना है मुझे, उसके बाद अगर शादी है तो मैं आ जाऊंगी। <laughs> चलो आ जाओ। अब इंडिया में कितने स्पीशीज हैं उसको देख लेते हैं। तो इंडिया में ये कह रहे हैं पेड़ों की दस मतलब एक लाख से ज्यादा स्पीशीज हैं और जानवरों की, जानवर ज्यादा होते हैं, तीन लाख से ज्यादा स्पीशीज है। Yet to be discovered, yet to be discovered, जिनको अभी तक खोजा नहीं गया है। NCERT ये कह रही है कि अगर हम ये माने कि पूरी पृथ्वी एक लाइब्रेरी है और स्पीशीज सारी बुक्स हैं, तो ऐसा समझो एक लाइब्रेरी में आग लग गई है, आप आप बुक्स काउंट भी नहीं कर पा रहे हो, उसके पहले बुक्स जलती जा रही हैं, यानी स्पीशीज खोजी भी नहीं गई है कई सारी और लुप्त हो रही है समय के साथ। ठीक है, चलो आ जाओ आगे बढ़ जाते हैं। अब very very important topic, patterns of biodiversity. चलिए करें। You are because select, <laughs> चलो नहीं भाई, उसकी सच में शादी हो रही है तो उसको कॉन्ग्रेचुलेशंस बोलो, और ये ऐसे नहीं करना है अपने को, है ना, डिस्करेज नहीं करना भाई, शादी तो बड़ा जरूरी है इस जिंदगी में, ठीक है, शादी तो बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा जीवन साथी मिलना, सोलमेट मिलना ईश्वर की सबसे बड़ी कृपा होती है। मेरा तो जीवन ही बदल गया है उसके बाद में, जब से मेरी शादी हुई है। जी हाँ, सोलमेट, सोलमेट मिलते हैं तो आपको आपकी लाइफ का पर्पस मिलता है, पूरा सपोर्ट मिलता है, और आप जो हैं वो और अच्छे से निखर कर आ पाते हैं, अपना बेस्ट वर्जन बन पाते हैं। तो मेरी तो दुआ है कि आप सब डॉक्टर बन जाओ और आप सबको आपके सोलमेट्स मिल जाएं। ठीक है, चलो आ जाओ, अब पैटर्न ऑफ biodiversity सुनिएगा। तुम लोग बातें बहुत बनाते हो यार, बातें तो बनाओ, हंसो खेलो। इकोलॉजी में मैं भी थोड़ा लाइट हो गई हूँ, मुझे पता है जेनेटिक्स, प्लांट फिजियोलॉजी, रिप्रोडक्शन पढ़ते पढ़ते, डाइवर्सिटी पढ़ते पढ़ते अपना बारह बज गई है, तो अपन सब लाइट हो गए हैं। पर लाइट रह के पढ़ना जरूर है, मस्ती मस्ती करनी है लेकिन पढ़ना जरूर है, ठीक है। पीडीएफ काजल यही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक में मिल जाएगा, ठीक है। एमबीबीएस करके की ना शादी, अरे एमबीबीएस नहीं पीजी करके शादी करी है, ठीक है। चलो आ जाओ, अब पैटर्न ऑफ biodiversity में पहला लैटिट्यूड। देखो अगर लॉन्गिट्यूड लिख देंगे तो गलत हो जाएगा, लैटिट्यूड, ठीक है। अब लैटिट्यूड में बड़ा आसान है, देखो ये जीरो डिग्री सेल्सियस यानी इक्वेटर है, ठीक है। इधर जाओगे तो पोल्स आएगा, इधर जाओगे तो पोल्स आएगा, साउथ पोल नॉर्थ पोल हमें पता है। तो यहाँ पे सबसे ज्यादा सूरज की किरणें आ रही होंगी, धूप इधर कम होती जाएगी, यानी जैसे जैसे हम इक्वेटर से पोल की तरफ जाएंगे धूप कम हो रही है, फोटोसिंथेसिस कम होगा, खाना कम मिलेगा, प्लस ठंड बढ़ती जाएगी, तो नंबर ऑफ स्पीशीज कम होती जाएंगी। यानी इक्वेटर से पोल्स की तरफ जाने पर biodiversity कम होती जाएगी, पोल से इक्वेटर की तरफ आने पे बढ़ती जाएगी। इसी तरह प्लेन से टॉप पे जाओगे तो biodiversity कम होती जाएगी, सिंपल सी बात है। तो diversity decreases as we move away from equator towards pole, ये डायरेक्ट क्वेश्चन आता है और ये बड़ा आसान है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, बहुत ईजी है, ठीक है। अब इन्होंने यहाँ एग्जाम्पल दिया है, अब आ जाओ फुल कॉन्सेंट्रेशन, देखो क्या एग्जाम्पल दिया है। इन्होंने एक कंट्री ले ली इक्वेटर के पास कोलंबिया, एक ले ली 41 डिग्री नॉर्थ यानी टेम्परेट एरिया हो गया न्यूयॉर्क, फिर एक ले ली 71 डिग्री नॉर्थ यानी आर्कटिक रीजन ग्रीनलैंड, और एक अपनी कंट्री की बात करी इंडिया। इंडिया हम जानते हैं ज्यादातर ट्रॉपिकल एरिया में आता है, इक्वेटर के पास है। तो जो इक्वेटर के पास है इनमें स्पीशीज ज्यादा होनी चाहिए, जैसे इन्होंने बर्ड की स्पीशीज काउंट की, टेम्परेट में कम होनी चाहिए और आर्कटिक पोल्स के पास सबसे कम होनी चाहिए। तो साइंटिस्ट ने हमें ये बताया कि यहाँ 1400 स्पीशीज हैं, यहाँ 1200 से ज्यादा स्पीशीज हैं, यहाँ 105 स्पीशीज है और यहाँ 56 स्पीशीज है। इसी तरह साइंटिस्ट ने वस्कुलर पेड़ों की स्पीशीज गिनी, यानी टेरिडोफाइट, जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म्स। उन्होंने क्या करा, एक तो इक्वेडोर जंगल है जो ट्रॉपिकल रीजन में फॉरेस्ट है, और एक टेम्परेट में मिड वेस्ट जंगल है। तो इन्होंने देखा कि ट्रॉपिकल में ज्यादा खाना बनेगा, ज्यादा स्पीशीज होनी चाहिए और 10 गुना ज्यादा स्पीशीज हैं वस्कुलर पेड़ों की। ये ट्रिक्स ना अलग से लिख लेना, ठीक है, कोई कंफ्यूजन नहीं है। ट्रॉपिकल मतलब इक्वेटर से 23 डिग्री नॉर्थ साउथ, वो पूरा ट्रॉपिक्स होता है, फिर उसके बाद 66 डिग्री तक टेम्परेट होता है, फिर पोल्स आते हैं, ठीक है। अब समझो, इसको ट्रिक से याद कराती हूँ। नंबर की ट्रिक्स बनाना थोड़ा मुश्किल होता है, पर एक हल्का सा आइडिया हो जाएगा, चार में से एक ऑप्शन निकाल लोगे। देखो ये सबसे ज्यादा है ना, मैंने 1400 लिख दिया, फोर डिजिट, फोर डिजिट, ये उससे कम है थ्री डिजिट, ये उससे कम है टू डिजिट। अब देखो वन वन लिख दिया मैंने, वन प्लस फोर फाइव लिख दिया, बीच में जीरो लगा दिया। अब इस फाइव को यहाँ लिख दिया और फाइव प्लस वन सिक्स लिख दिया, ठीक है। वन लिख के वन प्लस फोर फाइव लिखा एक सौ पांच, फाइव लिख के फाइव प्लस वन सिक्स लिख दिया, और ये चौदह सौ है तो ये बारह सौ हो गया। इतना तो याद रह जाता है, कोई ज्यादा बड़ी बात नहीं है, ठीक है। यस, टेम्परेट रीजन में लेस डाइवर्सिटी होगी, ट्रॉपिकल में मोर डाइवर्सिटी होगी डेफिनेटली, पोलर में और कम हो जाएगी, ठीक है। चलो, तो ये उन्होंने हमें बताया कि बिल्कुल जैसे जैसे हम इक्वेटर से पोल की तरफ मूव करेंगे biodiversity कम होगी, उसके एग्जाम्पल्स बताए। अब सबसे ज्यादा डाइवर्सिटी, सबसे ज्यादा पेड़ और जानवर अमेज़न के रेन फॉरेस्ट में है। ईमानदारी से मुझे थम्स अप लिख के भेजो, कितने लोगों को ऐसा लगता था कि अमेज़न का जंगल अफ्रीका में है? बताओ। वैसे तो अपन को पता है अमेज़न अमेरिकन कंपनी है, तो शायद आपने दिमाग लगा लिया होगा। मेरे को तो बहुत टाइम तक लगता था, मुझे ऐसा लगता था कि यार ये जंगल वंगल जानवर तो अफ्रीका में ही ज्यादा होते होंगे। <laughs> ये साउथ अमेरिका का जंगल है, याद रखना, साउथ अमेरिका का। पूरी पृथ्वी पर सबसे ज्यादा biodiversity यही है। चलो याद करते हैं, ट्रिक से याद कराती हूँ आपको। ये देखो कैसे याद रखेंगे। अमेज़न के जंगल में डाइवर्सिटी की बात कर रहे हैं। सबसे पहले पेड़, प्लांट्स, पेड़, पेड़ को मैं ट्री भी कह सकती हूँ। One two three four, four और फोर के बाद फोर जीरो, फोर, फोर के बाद फोर जीरो, इतनी पेड़ों की स्पीशीज हैं। आ गए मजे। चलो अब इनवर्टिब्रेट्स कैसे याद रखोगे? इंडिया की पॉपुलेशन सवा करोड़, तो इनवर्टिब्रेट है सवा लाख, सवा लाख यानी one two five zero zero zero, तो सवा करोड़ सवा लाख से याद हो जाएगा। अब देखो फेसबुक पे राम, ऐसे किया था ना अपन ने, फेसबुक पे राम, ठीक है। देखो फिश की याद कर लेना, ये देखो ये एफ है ना ऐसा, तो ऐसा बना दिया मैं, तो तीन हजार, ठीक है। अब देखो thirty thirty thirteen thirty thirteen एक सी लग रही है, थर्टी थर्टीन थर्टी थर्टीन, जैसे बी और डी एक सा लगता है, थर्टी थर्टीन, हाँ अब तो अपन डेढ़ करोड़ के करीब पहुंच रहे हैं, ये पुराना बता रही हूँ। अब ये देखो इसको कैसे याद रखोगे, बड़ा आसान है। देखो सात चक्के, सात चक्के, चार और दो छह, चार और दो छह, सात चक्के, चार और दो छह, पर ये है सात चक्के, चार और दो छह, पर ये है सात चक्के, ठीक है। ये थोड़ा सा ध्यान कर लेंगे, कोई बात नहीं, इतना तो कर सकते हैं यार याद अपन। डन, तो एक हल्का सा आइडिया लग जाएगा आपको। हो गया क्लियर? के एस, गायत्री, आकाश, सौरभ, सबको ठीक है, नोट करते जा रहे हो सब कुछ, फटाफट से वही NCERT में ही नोट कर लो। चलो, तो ये हमने क्या बताया, ये हमने ये बता दिया है स्टूडेंट्स कि लैटिट्यूड के अकॉर्डिंग जैसे जैसे इक्वेटर से पोल्स की तरफ जाएंगे वैसे वैसे biodiversity इंक्रीज होगी। ये हमने बर्ड की स्पीशीज से, वास्कुलर प्लांट की स्पीशीज से, अमेज़न के जंगल जो रेन फॉरेस्ट ट्रॉपिकल एरिया में उससे ये सारी बातें हमने प्रूफ कर दी हैं। चलो, अब क्यों है ट्रॉपिक्स में ग्रेटर biodiversity, वाई? एक रीजन तो मैंने बताया, सनलाइट ज्यादा है, फोटोसिंथेसिस ज्यादा होगा, बायोमास प्रोडक्शन प्रोडक्टिविटी ज्यादा होगी। दूसरा रीजन समझो, देखो स्पीशीज जनरली धीरे धीरे बनती है कई जनरेशन में। ट्रॉपिकल एरिया में ऑलमोस्ट सेम एनवायरनमेंट रहता है, ज्यादा चेंजेस नहीं होते, ऑलमोस्ट पूरा टाइम गर्मी सा रहता है। और speciation is a function of time, it takes time. पर टेम्परेट में क्या होता है, टेम्परेट में बहुत जल्दी जल्दी एनवायरनमेंट बदलता है, तो स्पीशीज बने नहीं उसके पहले ही पता पड़ा लुप्त हो गई। तो टेम्परेट में वेरिएशन ज्यादा है और इसीलिए स्पीशीज नई बनने में मुश्किल आएगी। ट्रॉपिकल में ऑलमोस्ट सेम रहता है क्लाइमेट, एनवायरनमेंट, और इसीलिए धीरे धीरे करके कई सालों में नई स्पीशीज बनती है। तो speciation is a function of time. और टेम्परेट रीजन में जहां फ्रीक्वेंट ग्लेशिएशंस होते हैं, जबकि ट्रॉपिकल में अनडिस्टर्ब्ड रहता है मिलियंस ऑफ सालों तक एनवायरनमेंट, और ये भी एक रीजन है। ठीक है, less seasonal variations, more constant environment. और दूसरा, मोर सोलर रेज होंगी तो मोर प्रोडक्टिविटी होगी, मोर खाना बनेगा, ज्यादा स्पीशीज सर्वाइव कर सकते हैं। ठीक है, थैंक यू प्रिया, राइट, आगे बढ़े। चलो अब सेकेंड इंट्रैक्शन हमें पढ़ना है, इफेक्ट स्पीशीज एरिया का क्या रिश्ता है। देखो समझो, बहुत सिंपल सी बात है, छोटा एरिया है कम स्पीशीज होंगी, बड़ा एरिया है ज्यादा स्पीशीज होंगी। यानी आप क्या बोलोगे कि मैम जैसे जैसे आप एरिया बढ़ाते जाओगे वैसे वैसे स्पीशीज रिचनेस बढ़ती जाएगी, पर up to a certain limit. उसके बाद में अदर फैक्टर्स बिकम लिमिटिंग। तो केवल एरिया बढ़ाने से काम थोड़ी ना चलेगा, क्योंकि खाना पीना वो सब थोड़ी ना बढ़ रहा है, सनलाइट वगैरह, तो it increases but only up to a certain extent. तो स्पीशीज एरिया रिलेशन की अगर मैं बात करूं तो स्पीशीज रिचनेस इंक्रीज होगी with increase in area but only up to a certain limit. ये बात हमें बताई थी अलेक्जेंडर वॉन हेम्बोल्ट ने। साउथ अमेरिका के जंगल, वही जहां अमेज़न जंगल भी है, वहां पर उन्होंने काम किया था। यानी हमें ग्राफ कैसा मिलेगा, ऐसा, यानी हाइपरबोला, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला मिलेगा। ये सब पे क्वेश्चन आते हैं। अगर आप लॉग निकालोगे तो ऐसी स्ट्रेट लाइन आती है, लॉग स्केल पे स्ट्रेट लाइन आती है, सारे क्वेश्चंस आते हैं। अब देखो हमने क्या कहा, species richness is directly proportional to area up to a certain limit. यानी जब मैं इज इक्वल टू लगाऊंगी तो A to the power C कर दूंगी, sorry to the power Z, और जब भी हम कोई इज इक्वल टू लगाते हैं तो एक कांस्टेंट लगा देते हैं, तो सी कांस्टेंट हो गया। अब मैं लॉग निकालूंगी तो log S is equal to log C plus Z log A. इसमें न्यूमेरिकल भी आ सकता है, इनकी वैल्यूज देके आपसे कैलकुलेट करवा सकते हैं। तो log C is equal to log, log S is equal to log C plus Z log A, ये बिल्कुल वैसे ही है, Y is equal to X plus M C, तो ये स्ट्रेट लाइन के जैसी इक्वेशन दिख रही है अपने को, ठीक है। तो मैंने आपसे क्या बोला कि लॉग स्केल पे देखोगे तो स्ट्रेट लाइन आएगी, वरना हाइपरबोला आएगा, और log S is equal to log C plus Z log A होगा, ठीक है। बहुत बढ़िया मैम, आपकी वजह से मेरे bio में 300 प्लस आने लगे हैं। वेल डन डार्क नाइट, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चलो अब देखो यहां पर log S is equal to log C plus Z log A, यहां पर S है स्पीशीज रिचनेस, A है एरिया, C है Y इंटरसेप्ट और Z है slope of the line. Slope of the line का मतलब समझो, एक ये लाइन खींची मैंने और एक ये लाइन खींची मैंने, ये इसका स्लोप है, ये ये स्लोप बना इतना एंगल, जबकि इसका स्लोप इतना एंगल बना। तो इसमें ज्यादा एरिया, इतने एरिया में ही मान लो मैं चेक करना चाहती हूं तो इसमें इतनी स्पीशीज आएंगी इतनी, पर इतने ही एरिया में इसमें देखो कितनी सारी स्पीशीज आ जाएंगी। तो जितना ज्यादा जेड होगा उतनी स्टीप खड़ी लाइन होगी और उतनी ज्यादा स्पीशीज रिचनेस होगी। Is it clear? ये एरिया है, ये स्पीशीज रिचनेस है। जितना ज्यादा स्लोप है, जितनी खड़ी चढ़ाई है, उतनी ज्यादा उस पर्टिकुलर एरिया में स्पीशीज रिचनेस होगी, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। Is it clear Nawaz? Clear हो गया Nawaz? I am R R C and यकीनियन। चलो आई, आई होप आपको मजे आ रहे हैं, ठीक है। हाँ फरा, सिलेक्शन के बाद आपसे मिलने आऊंगी, पक्का आना। आप लोग लिखते हो, आते तो हो नहीं, ठीक है, नहीं आते हैं, आते हैं स्टूडेंट्स, आते हैं मिलने आते हैं कोटा में, बहुत खुशी होती है। etoos में भी बहुत आते थे, बहुत खुशी होती है। चलो ये देखो, ये हाइपरबोला हो गया, S is equal to C A to the power Z, और ये लॉग स्केल पे स्ट्रेट लाइन आ गई, log S is equal to log C plus Z log A. Done. चलो अब आ जाओ, देखो NCERT क्या लिखती है कि Z की वैल्यू कितनी है। Z की वैल्यू देखो, Z की वैल्यू होती है पॉइंट वन से पॉइंट टू, एक जनरल बात कही गई है पॉइंट वन से पॉइंट टू। लेकिन अगर बड़ा एरिया है, बड़ा एरिया, लार्ज एरिया, तो बड़ा एरिया है तो biodiversity भी ज्यादा है, यानी Z की लाइन सीधी खड़ी है, यानी Z का जो स्लोप है वो मच स्टीपर है, यानी Z की वैल्यू ज्यादा होगी, Z की वैल्यू पॉइंट सिक्स से वन पॉइंट टू हो जाएगी। देखो ये तो कम है छोटे एरिया के लिए पॉइंट वन से पॉइंट टू, पर ये पॉइंट सिक्स और उसका डबल कर दो पॉइंट सिक्स से वन पॉइंट टू।
जैसे ये एग्जाम्पल देते हैं कि जो फ्रूट खाने वाली चिड़ियाएँ हैं और मैमल्स हैं ट्रॉपिकल एरियाज में, अगर कॉन्टिनेंट लेवल पर बात करोगे तो ये 1.15 है। हाँ तो हो सकता है ना स्टूडेंट्स 1.2 से कम होना चाहिए ना, तो 1.15। ठीक है, क्लियर हो गया अच्छे से, आगे बढ़ जाएँ। ठीक है, तो ये वैल्यूज हमें आनी चाहिए। पॉइंट वन से पॉइंट टू जेड की वैल्यू छोटे एरियाज में, बड़े एरियाज में पॉइंट सिक्स से वन पॉइंट टू है, और इसका एग्जाम्पल 1.15 वाला लिया हुआ है। ठीक है, चिराग इकोलॉजी बोरिंग लगती थी मैम पहले, आपने तो मतलब <laughs> डॉट डॉट डॉट, चलो अब तो मजे आ गए, बहुत इंटरेस्टिंग है। आ जाओ, अब यहाँ पर हमने लैटिट्यूड और स्पीशीज और एरिया के रिश्ते को भी समझ लिया। अब आगे बढ़ते हैं और हम इकोसिस्टम में स्पीशीज डाइवर्सिटी की इंपॉर्टेंस को समझते हैं। इस बात को समझो, क्या कोई फर्क पड़ता है कि किसी इकोसिस्टम में ज्यादा नंबर ऑफ स्पीशीज है और किसी में कम? आ जाओ समझो, इसको ऐसे समझो, दो कॉलोनी है, एक कॉलोनी में केवल डॉक्टर डॉक्टर है और चलो इंजीनियर भी है, और दूसरी कॉलोनी में डॉक्टर, इंजीनियर, वकील, पुलिस वाले, टीचर्स सब है। तो ज्यादा स्टेबल कौन सी कम्युनिटी है जिसमें सब प्रोफेशन के लोग हैं, कोई भी प्रॉब्लम आएगी तो कोई ना कोई जानकार है। इसी तरह एक कम्युनिटी, एक इकोसिस्टम के अंदर जितनी ज्यादा तरह की स्पीशीज होंगी वो उतना स्टेबल होगा, उतनी ज्यादा फूड चेन्स, फूड वेब्स, एक कोई थोड़े कम भी हो गई तो दूसरा ऑल्टरनेट फूड होगा, वो मोर स्टेबल होगी। तो सिंपल सी बात है माय डियर स्टूडेंट्स, जितनी ज्यादा bio, biodiversity होगी उतनी स्टेबल कम्युनिटी होगी। So community with more species are more stable than those with less species. अब सवाल उठता है कि ये स्टेबल कम्युनिटी का क्या मतलब है, आ जाओ समझो, बड़ा आसान है, कुछ भी नहीं, ये तो रटना ही नहीं है ये सब कुछ, तो समझो। देखो, आ, हमारी लाइफ स्टेबल कब होती है? नंबर वन, स्टेबल कब कहोगे? जब हमारी लाइफ में वेरिएशंस कम हो। मतलब एक इंसान है, उसकी स्टेबल इनकम है, मान लो पचास हजार महीना कमाता है, ये लाइफ ज्यादा स्टेबल है बजाय कि कभी पांच हजार कमाता है और कभी सत्तर हजार कमाता है, वो अनस्टेबल है, वो ज्यादा प्लानिंग नहीं कर सकता। यानी year to year variation in productivity कम होने चाहिए, तकरीबन एक सा बायोमास प्रोडक्शन होना चाहिए, प्रोडक्टिविटी होनी चाहिए, ऐसा नहीं कभी बहुत कम कभी बहुत ज्यादा। ये स्टेबल कम्युनिटी का एक एट्रीब्यूट है, कैरेक्टर है। नंबर टू, स्टेबल लाइफ कब होती है? जब अगर थोड़ा बहुत डिस्टर्बेंस आ जाए तो हम हिले नहीं, कोई क्राइसिस आ गई तो भी अपने पास में सेविंग्स है, किसी ने कुछ बोल भी दिया तो अपना दिमाग ज्यादा आउट नहीं होता। यानी रेजिस्टेंस टू फॉरेन इन्वेजन, कोई बाहर से आ भी गया उस कम्युनिटी के अंदर शिकारी, तो भी उस कम्युनिटी पे ज्यादा फर्क ना पड़े। नंबर थ्री, अगर फर्क पड़ भी जाए हमें तो हम तुरंत बाउंस बैक कर लें। हम थोड़ा नर्वस हो भी गए, डर भी गए तो तुरंत बाउंस बैक कर लें, इसे बोलते हैं रेजिलियंस। रेजिस्टेंस का मतलब तो है मुझे फर्क ही नहीं पड़ा, और रेजिलियंस का मतलब मुझे फर्क पड़ा था लेकिन मैं बाउंस बैक कर गई। तो ऐसे ही कम्युनिटी के अंदर year to year variation in productivity कम होना चाहिए, रेजिस्टेंस होना चाहिए अगर एलियन स्पीशीज फॉरेन स्पीशीज आ जाए उससे, और रेजिस्टेंस नहीं है तो कम से कम रेजिलियंस होना चाहिए, बाउंस बैक करना आना चाहिए। यही यहाँ पे लिखा है, देखिए, not show much variation in productivity from year to year. Number two, या तो रेजिस्टेंट हो या नंबर थ्री रेजिलियंट हो टू ओकेजनल डिस्टर्बेंसेस, जो भी मैन मेड वगैरह जो भी है, और इवन जो इन्वेजन हो रहे हैं एलियन स्पीशीज के द्वारा उनसे भी रेजिस्टेंट या रेजिलियंस होना चाहिए। ठीक है, इतना क्लियर हो गया। चलो आगे बढ़ जाएं। अब आ, ये सब हमें किन्होंने बताया कि हाँ अगर एक एरिया में ज्यादा नंबर ऑफ स्पीशीज हैं तो वो ज्यादा स्टेबल है। ये हमें डेविड टिलमैन ने बताया। डेविड टिलमैन ने क्या किया, प्लॉट्स लिए, एरिया, बड़े बड़े प्लॉट्स, आउटडोर प्लॉट्स। अरे अब भाई प्लॉट तो आउटडोर ही होता है, प्लॉट कोई इंडोर थोड़ी होता है। तो मान लो ये इतना बड़ा प्लॉट लिया, ये इतना बड़ा प्लॉट लिया, ये इतना बड़ा प्लॉट लिया, तो जितना बड़ा प्लॉट है उसकी BIODIVERSITY उतनी ही ज्यादा है। मान लो इसकी इतनी है, इसकी इतनी है और इसकी इतनी है। तो उन्होंने देखा कि जब लंबे समय तक उन्होंने खेती की तो इसमें जो प्रोडक्टिविटी है वो ऑलमोस्ट सेम थी, इसमें वेरिएशन ज्यादा थे, इसमें वेरिएशन और ज्यादा थे। तो डेविड टिलमैन के लॉन्ग टर्म इकोसिस्टम एक्सपेरिमेंट्स करे आउटडोर प्लांट्स यूज करके, और उन्होंने बताया कि वो प्लांट्स, वो प्लॉट्स जिनमें मोर स्पीशीज हैं उनमें year to year variation in productivity कम है। तो उन्होंने ये बात प्रूव करी कि जितनी ज्यादा स्पीशीज डाइवर्सिटी होगी, BIODIVERSITY होगी, उतना कम ईयर टू ईयर वेरिएशन होगा, यानी उतनी ज्यादा स्टेबिलिटी होगी। ठीक है, क्लियर हो गया सबको? आगे बढ़े, चलो। तो डेविड टिलमैन याद रख लेना, दीपिका पादुकोण लॉन्ग आउटडोर्स पे गई है शूटिंग करने, तो डेविड टिलमैन उन्होंने बताया था कि प्रोडक्टिविटी स्टेबल रहती है, ईयर टू ईयर वेरिएशन कम है। लॉन्ग टर्म इकोसिस्टम एक्सपेरिमेंट किए थे आउटडोर प्लॉट्स को यूज करके। हो गया, आगे बढ़े। अभिषेक, दिशा, शेख, प्रीतम, प्रियांशी, चलो अब आ जाओ एक मजेदार एक्सपेरिमेंट पर और आ जाते हैं। हम बात करते हैं, कहां गए वो एक्सपेरिमेंट? यस, पॉल अहरलिक। देखो समझो, ट्रिक से बताती हूँ। साइंटिस्ट ये पता करना चाह रहे थे कि अगर मान लो कहीं पर बीस हजार स्पीशीज हैं अलग-अलग, और हम कोई एक दो स्पीशीज वहां से निकाल दें, लुप्त करा दें, तो क्या कोई फर्क पड़ेगा? हम तो एक दो ही निकाल रहे हैं, क्या कोई फर्क पड़ेगा? ये जवाब हमें स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के साइंटिस्ट ने दिया था, इकोलॉजिस्ट ने दिया था। इसकी ट्रिक है स्पीयर। एस मतलब स्टैनफोर्ड के इकोलॉजिस्ट हैं, नाम है पॉल एहरलिक। समझो उन्होंने क्या कहा, ध्यान से सुनना, कहानी की तरह सुनो, बहुत मजे आएंगे इकोलॉजी में। समझो, उन्होंने ये बोला कि अगर हम पूरे इकोसिस्टम को एक एरोप्लेन की तरह माने और जो स्पीशीज हैं उन्हें एरोप्लेन की रिवेट्स, रिवेट्स मतलब जो नट बोल्ट होता है कील, उसकी तरह माने, तो एक छोटा शरारती बच्चा एरोप्लेन में गया और उसने मान लो रिवेट्स पॉप अप करना है, निकालना शुरू की। मान लो उसने आ, सीट की हैंडल की रिवेट्स निकाल ली, क्या प्लेन क्रैश होगा? नहीं। लेकिन अगर उसने जो एरोप्लेन के विंग्स हैं, जब एरोप्लेन खड़ा था वो वाले रिवेट्स निकाल दिए तो प्लेन क्रैश हो जाएगा। तो उन्होंने ये कहा कि aeroplane is equal to ecosystem, rivets is equal to species, लेकिन जो विंग्स पर रिवेट्स हैं वो की स्पीशीज हैं। तो अगर आपने नॉर्मल स्पीशीज हटाई तो फर्क नहीं पड़ेगा, और अगर कोई की स्पीशीज है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट स्पीशीज है, तो उसे हटाने से स्टेबिलिटी ऑफ द इकोसिस्टम पर मेजर फर्क पड़ेगा। ये उन्होंने हमें एनालॉजी दी, <coughs> एयरप्लेन से हमें समझाया, इसका एग्जाम्पल देके इसे बोलते हैं रिवेट पॉपर हाइपोथेसिस, रिवेट्स को पॉपअप करने की hypothesis. Yes, universe Stanford ecologist, Stanford भी आना चाहिए, स्टैनफोर्ड की जगह कुछ और कर देंगे तो फॉल्स हो जाएगा। ठीक है, हो गया, समझ में आ रहा है? मजे आ रहे हैं? मजे आ रहे हैं? एक बार जल्दी से यस या थम्स अप बोलो, कहानी की तरह पढ़ो। चलो ये सारी चीज हो गई। अब आ जाओ, हम आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर, and that is loss of biodiversity. अब यहां से भी बहुत क्वेश्चन बनते हैं। एक तो देखो वहां से क्वेश्चन बनता है पैटर्न ऑफ biodiversity, लैटिट्यूड वाला और स्पीशीज एरिया रिलेशनशिप वाला, और फिर नेक्स्ट यहां से क्वेश्चंस बनते हैं। आ जाओ समझो। देखो चार मेन रीजंस हैं biodiversity लॉस होने के। पहले तो हमें एग्जाम्पल दिया है कि हाँ biodiversity का लॉस हो रहा है, स्पीशीज लुप्त हो रही है। जैसे इन्होंने हमें क्या एग्जाम्पल दिया है कि ट्रॉपिकल पैसिफिक आइलैंड जो है वहां इंसानों ने कॉलोनी बना ली, तो इंसानों की कॉलोनी बनाने के कारण वहां पे रहने वाली जो चिड़ियाएं हैं उनकी 2000 से ज्यादा स्पीशीज लुप्त हो गई, क्योंकि हमने कॉलोनी बना ली, हमने वहां पेड़ काटे होंगे, उनके घर हैबिटेट लॉस किया और उस कारण वो लुप्त हो गई। एक तो इन्होंने हमें एग्जाम्पल दिया है कि हाँ लॉस हो रहा है। आईयूसीएन जिसे वर्ल्ड conservation यूनियन भी बोलते हैं, या IUCN international union for conservation of nature and natural resources, उसने खतरा, खतरा मतलब लाल किताब निकाली है, रेड लिस्ट 2004 में। उसने क्या बोला, देखो हम जानते हैं सबसे ज्यादा इनवर्टिब्रेट्स होते हैं, फिर वर्टिब्रेट्स उससे कम होते हैं, पेड़ सबसे कम होते हैं। तो उसने बोला है कि लुप्त भी सबसे ज्यादा इनवर्टिब्रेट हुए हैं, उससे कम वर्टिब्रेट हुआ, पेड़ सबसे कम एक्सटिंक्ट हुए हैं। देखो कैसे याद रखेंगे, पेड़ हुए हैं 87 लुप्त हो गए हैं अभी तक, पिछले 500 सालों में 87 पेड़ की स्पीशीज लुप्त हो गई हैं, जबकि इनवर्टिब्रेट्स की हुई हैं, इनवर्टिब्रेट्स की 359।
देखो कैसे याद रखेंगे, 359 है ना, 369, 3 3 1 जा 3, 3 2 जा 6, 3 3 जा 9, पर मुझे 369 नहीं लिखना, मुझे 359 लिखना है, मेरा मन है। तो 369, तीन की बात कर रहे हैं, 3 3 प्लस 3 6 प्लस 3 9, 369 पर मैंने लिखा 359, और इसमें से 87 माइनस करो, इसमें से 87 माइनस करेंगे कितना आ जाएगा? वन सेकेंड, वन सेकेंड, मैं कुछ गड़बड़ कर रही हूँ। हम्म, हाँ, इसमें से इक्कीस रुपए शगुन के माइनस करो, इक्कीस रुपए शगुन के माइनस करो तो 338 हो जाएगा। ठीक है, इक्कीस रुपए शगुन के माइनस कर दिए इसमें से मैंने, ठीक है, तो 338 हो जाएगा। तो ये हमें डेटा आना चाहिए कि सबसे ज्यादा इन्वर्टिब्रेट है और सबसे ज्यादा स्पीशीज भी उसकी लुप्त हुई है, सबसे कम पेड़ है, जानवरों से कम है और स्पीशीज भी उनकी लुप्त कम हुई है। ट्रॉपिकल में ज्यादा लुप्त हुई है, टेम्परेट में कम लुप्त हुई है, क्योंकि होती ट्रॉपिकल में ज्यादा है, टेम्परेट में कम होती है। ज्यादा कल ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन में भी अपन ने ये बात समझी थी। यस, शगुन, शगुन के इक्कीस रुपए। चलो अब इन्होंने रिसेंट एक्सटिंक्शन के एग्जाम्पल दिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां से बहुत क्वेश्चन आता है। देखो हम कैसे याद रखेंगे, पहले डीएम या एमडी से याद रख लो। तो dodo from Mauritius, DM, direct message करो मुझे, डीएम करो या एमडी मैनेजिंग डायरेक्टर। अब डीएम करके आप क्या पूछोगे मुझसे, क्वेश्चन आंसर पूछोगे, क्वेश्चन एंड आंसर। तो क्वागा ऑफ अफ्रीका, ठीक है, क्वेश्चन आंसर आपने मुझसे पूछे थे, था, पूछा था, आपने मुझसे क्वेश्चन आंसर पूछा था, यानी थाइलासीन था, थाइलासीन फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया। तो आपने मुझे डीएम किया, डीएम करके आपने मुझसे क्वेश्चन आंसर पूछे था, पूछा था, क्वेश्चन आंसर पूछा था, तो dodo from Mauritius, question answer quagga from Africa, और पूछा क्वेश्चन पूछा था यानी थाइलासीन फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। फिर Steller sea cow Russia, Steller sea cow Russia, और Bali Javan Caspian, Bali Javan Caspian tiger की तीन सब स्पीशीज लुप्त हो चुकी हैं। ये सब रिसेंट लुप्त हुए स्टूडेंट्स, पिछले 20 साल में करीब 27 स्पीशीज लुप्त हो चुकी हैं। यहां पर हम ये कहना चाह रहे हैं, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है ये देखो आप, जैसे ये डोडो है, थाइलासीन, स्टेलार सी काउ जो है, ये, ये क्वागा है, जेब्रा जैसा दिखता है, ये सब रीसेंट एक्सटिंक्शन के एग्जाम्पल्स हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अब NCERT हमसे कहती है कि यस पैसेंजर पिजन भी अभी आएगा, अभी आएगा, पर यहां पर ये पांच दिए हुए हैं कि कुछ ग्रुप्स हैं which are more vulnerable to extinction, जिनके एक्सटिंक्ट होने का चांस ज्यादा है। देखो कैसे दिया है, ध्यान से देखो, मोर देन साढ़े पंद्रह हजार स्पीशीज हैं जो खतरा झेल रही हैं एक्सटिंक्शन का। ये सब आना चाहिए स्टूडेंट, सारे डेटा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलो अब इनमें से ये जो साढ़े पंद्रह हजार है, इनमें से बारह परसेंट बर्ड्स के गुम होने का खतरा है, लुप्त होने का, 31% जिम्नोस्पर्म्स का, 23% मैमल्स का और 32% यानी सबसे ज्यादा खतरा एम्फीबियन की स्पीशीज को है लुप्त होने का, क्योंकि एम्फीबियंस में एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन भी होता है ना, तो इनके जो बच्चे हैं वो सबसे ज्यादा रिस्क है उनको प्रेडेटर्स के द्वारा मारा जाने का। अब इसको कैसे याद करोगे? इसको मैं याद करती हूँ बिग मा, बिग मा, तो बर्ड, जिम्नोस्पर्म, मैमल और एम्फीबियन। अब मैंने इसे कैसे याद किया था, देखो थोड़ा थोड़ा आइडिया था कि चार में से एक ऑप्शन अपन लगा ले। क्रिकेट में 11 खिलाड़ी है तो बारहवें खिलाड़ी के लुप्त हो जाता है, बारहवां खिलाड़ी लुप्त, बारह। तो क्रिकेट में 11 खिलाड़ी है, 12 खिलाड़ी हो गए। चलो अब ये देखो, two plus one three, two minus one one, two plus one three, two minus one one, thirty one percent. ये हो गया थर्टी टू परसेंट सबसे ज्यादा, थर्टी वन के बाद थर्टी टू, और थर्टी टू को उल्टा लिख दो तो ट्वेंटी थ्री परसेंट। तो इतना याद रहेगा। बिग मा, मान लो उन्होंने मैमल पूछा तो मैं बिग मा थर्ड पोजीशन पर है, बारह परसेंट, इकतीस परसेंट, इधर था बत्तीस परसेंट, उधर हो गया तेईस परसेंट, तो मैं आंसर लगा दूंगी। मुझे थोड़ा टाइम जरूर लगेगा लेकिन मैं आंसर लगा दूंगी, ठीक है। लुप्त, लुप्त मतलब वहां से पूरी खत्म हो गई प्रजाति, आपको एक भी मेंबर नहीं मिलेगा, उसे लुप्त होना बोलते हैं। पूरी वर्ल्ड से लुप्त जो भी हो सकती है, जैसे पोलियो को हमने इरेडिकेट कर दिया तो साइंस में इसे मेडिसिन में इरेडिकेट करना बोलते हैं, पर यहाँ स्पीशीज के विद रिस्पेक्ट टू हम इसे लुप्त होना बोलते हैं, एक्सटिंक्ट होना बोलते हैं, ठीक है। आगे बढ़ जाएं, चलो अब आ जाओ नेक्स्ट आ जाते हैं अपन कि अभी तक पांच एपिसोड हुए हैं मास एक्सटिंक्शन के। जैसे डायनासोर 65 मिलियन साल पहले एवोल्यूशन में पढ़ते हैं, एक साथ अचानक पृथ्वी पे से सारे डायनासोर एक साथ लुप्त हो गए, इसे मास एक्सटिंक्शन बोलते हैं। चलिए अब ये कह रहे हैं कि जब इंसान ज्यादा एक्टिव नहीं था, प्री हिस्टोरिक मैन था, तब भी स्पीशीज लुप्त होती थी नेचुरली धीरे धीरे, पर जब से इंसान ने टेक ओवर किया, एक्टिविटीज करना शुरू की, पेड़ काटना शुरू करे, पॉपुलेशन बढ़ाना शुरू करी, तो सौ से हजार गुना एक्सटिंक्शन की रेट बढ़ गई है, जल्दी जल्दी लुप्त हो रहे हैं। तो अब यहां पे सवाल उठता है कि क्यों लॉस हो रहा है, रीजन क्या है लॉस होने के। फिर हम पढ़ेंगे कि इन्हें बचाना है, कंजर्व करना है तो क्यों करना है, और फिर हम पढ़ेंगे कैसे कंजर्व करना है। तीन बातें हमें देखनी है, ठीक है। चलो सबसे पहले लॉस ऑफ biodiversity अगर होगी तो क्या होगा। देखो biodiversity ज्यादा थी तो इकोसिस्टम स्टेबल था, तो अगर biodiversity का लॉस होगा तो इकोसिस्टम की स्टेबिलिटी कम होगी। स्टेबिलिटी कम होने का मतलब ईयर टू ईयर वेरिएशन जो है प्रोडक्टिविटी में वो बढ़ जाएंगे।
रेजिस्टेंस कम हो जाएगा, रेजिलियंस कम हो जाएगा। तो सिंपल सी तो बात है, जो चीजें स्टेबिलिटी दे रही थी उसका उल्टा हो जाएगा, बस वही यहाँ पे लिखा हुआ है। ये देख लो, decline in productivity, lower resistance and variability बढ़ जाएगी किसी भी प्रोडक्टिविटी वगैरह की। ठीक है, डन। अर्शिता, अच्छा आप etoos india में पढ़े हो तो आपको ये tricks आती हैं, बहुत खुशी की बात है, वेरी गुड, अपना रिवीजन हो रहा है। ठीक है, चलो अब आ जाओ, अपन आ जाते हैं कॉजेज ऑफ biodiversity लॉस पे। फोर कॉजेज हैं, बहुत खराब हैं ये, ईवल हैं, बुरे हैं, biodiversity का लॉस करवा रहे हैं। इन्हें ईवल क्वार्टेट बोलते हैं। क्वार्टेट वर्ड मतलब फोर, फोर मेजर कॉजेज हैं। इनमें से पहला सबसे जरूरी, जो सबसे ज्यादा लॉस कराता है, हैबिटेट लॉस एंड फ्रैगमेंटेशन, जो हम घर काट रहे हैं, पेड़ काट रहे हैं। दूसरा, एलियन स्पीशीज का अगर इन्वेजन हो जाए तो उसका नेचुरल शिकारी तो वहां है नहीं, कल भी पढ़ा था प्रेडेशन में, जैसे याद है प्रिकली पियर बताया था नाइनटीन ट्वेंटीज में ऑस्ट्रेलिया में इंट्रोड्यूस हुआ था, बहुत हेक्टेयर्स ऑफ लैंड इन्वेड करा था, फिर उसका मौत लेकर आए थे कैक्टस ईटिंग, जिसने फिर उसको जाकर कंट्रोल किया था। इकॉर्निया भी यही है, भयंकर फैला, beautiful flower and leaves shape के कारण उसे ग्रो किया था, नेचुरल शिकारी नहीं होता है, तो एलियन फॉरेन स्पीशीज का इन्वेजन, ये दूसरा रीजन है। ठीक है, तो अच्छा, एक को एक्सटिंक्शंस भी होते हैं, जैसे म्यूचुअलिज्म जहां होता है, यक्का एंड मॉथ, मॉथ लुप्त हुआ यक्का भी लुप्त हो गया, यक्का लुप्त हुआ मॉथ भी लुप्त हो गया, ये को एक्सटिंक्शन हो गए। चलो तो चारों पढ़ते हैं एक एक करके। तो पहला हो गया हैबिटेट लॉस एंड फ्रैगमेंटेशन, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इवन इस पे भी क्वेश्चन आया हुआ है। सबसे ज्यादा लॉस कहाँ होगा? जहां सबसे ज्यादा biodiversity होगी, यानी ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, क्योंकि सबसे ज्यादा इन्हें काटा गया होगा। NCERT लिखती है कि एक समय में ये चौदह परसेंट से ज्यादा लैंड एरिया कवर करते थे अर्थ का, और अब छह परसेंट से भी कम एरिया कवर करते हैं, आठ परसेंट से ज्यादा काट दिया गया है। और वो कह रहे हैं जब तक आप ये चैप्टर पढ़ना खत्म करोगे तब तक हजारों और हेक्टेयर्स ऑफ लैंड को काटा जा रहा होगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आ जाओ समझते हैं। अब यहाँ पे अमेज़न रेन फॉरेस्ट की बात की है स्टूडेंट, यहाँ पर इतने पेड़ थे, हमने अभी देखा था चार और चार के बाद चार जीरो, इतने सारे पेड़ हैं कि यहाँ से इतना ऑक्सीजन रिलीज होता है बिकॉज ऑफ फोटोसिंथेसिस कि ये ऑक्सीजन पूरी पृथ्वी के, अ, ऑर्गेनिजम्स इनहेल करते हैं ब्रीदिंग के लिए, यानी इन्हें लंग्स ऑफ द प्लैनेट बोलते थे, लंग्स ऑफ द प्लैनेट। लेकिन इस जंगल को बहुत तेजी से काटा जा रहा है, क्लियर किया जा रहा है। क्यों काटा जा रहा है? कारण नंबर एक, इसे घास के मैदान में कन्वर्ट कर रहे हैं, क्योंकि जो बीफ यानी गाय भैंस वगैरह जो है उन कैटल्स को रेस करने के लिए पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा गाय का मांस खाया जाता है, तो उनको चराने के लिए इस जंगल को घास के मैदान में कन्वर्ट कर रहे हैं। और घास की प्रोडक्टिविटी बहुत कम होती है, फोटोसिंथेसिस कम होगा, ऑक्सीजन कम रिलीज होगा बजाय की फॉरेस्ट के। और नंबर टू, सोयाबीन कल्टिवेट करने के लिए ऐसा किया जा रहा है, ये हमें आना चाहिए।
तो ये तो हमने बात की हैबिटेट लॉस की, जहाँ जंगल पेड़ काटे जा रहे हैं, लेकिन कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि हम टोटल लॉस ना करें पर किसी भी हैबिटेट जो है उसकी क्वालिटी खराब कर दें पॉल्यूशन के द्वारा, या इवन उसके छोटे-छोटे टुकड़ों में बांट दें। भाई जैसे एक बड़ी सी सड़क, एक जंगल था, हमने वहाँ पे सड़क बना दी बीच में, आजकल बनाते हैं ना हाईवे वगैरह बना देते हैं, आपने देखा होगा हाईवे पे कई बार नील गाय वगैरह आ जाती है। कल ही रात को मैं आ रही थी तो मुझे बड़ा प्यारा सा हिरण दिखा, क्योंकि वो जंगल था, उसका घर था, अपन ने उसके बीच में पीसेस कर दिए, यानी फ्रैगमेंटेशन, टुकड़े कर देना। तो मान लो कोई माइग्रेटरी बर्ड है, माइग्रेटरी एनिमल है, इधर से उधर जाता है, या कोई बर्ड है, मैमल है, जिसे बड़ा एरिया चाहिए था रहने के लिए, आपने तो उसके टुकड़े कर दिए, बीच में सड़क बना दी, घर बना दिए, तो फिर वो स्पीशीज धीरे धीरे लुप्त हो जाएगी। यही बात यहाँ लिखी है कि मैमल्स एंड बर्ड जिनको लार्ज टेरिटरी चाहिए या जिनकी माइग्रेटरी हैबिट्स हैं, वो फ्रैगमेंटेशन से भी बहुत ज्यादा हार्म हो जाएँगे। ठीक है, हो गई, क्लियर हो गया, समझ में आ गया? ठीक है, आ जाओ आगे बढ़ते हैं। सो हैबिटेट लॉस ट्रॉपिक्स में सबसे ज्यादा हुआ है, अमेज़न रेन फॉरेस्ट में बहुत ज्यादा हुआ है, चौदह परसेंट से ज्यादा कवर था, अब छह परसेंट से कम कवर रह गया है, ऑक्सीजन बहुत कम मिल रही है, lungs of the planet damage हो रहे हैं, सोयाबीन की खेती, बीफ कैटल की रेजिंग, इन सब के कारण से ये जंगल काटे जा रहे हैं। पूरा ना काटोगे, टुकड़ों में बांटोगे तो फ्रैगमेंटेशन यानी हैबिटेट लॉस एंड फ्रैगमेंटेशन बहुत बड़ा रीजन है biodiversity लॉस होने का। अब आ जाओ सेकंड, सेकंड पढ़ना है एलियन स्पीशीज का इन्वेजन। अगर हमने एलियन फॉरेन स्पीशीज अनइंटेंशनली, बिना जानबूझ के या जानबूझ के डेलिबरेटली इंट्रोड्यूस कर दी, तो इसका शिकारी तो है नहीं, तो ये तो खुला सांड है, और ये वहाँ की इंडिजीनस, वहाँ की खुद की जो स्पीशीज हैं उनका या तो नंबर कम करेगा पॉपुलेशन का, या हो सकता है पूरा लुप्त कर दे। यहाँ पे हमें पाँच एग्जाम्पल्स पढ़ने हैं। बहुत बढ़िया, प्रीतम ने पहले ही पाँच एग्जाम्पल्स लिख दिए हैं। हमारी ट्रिक है प्लेन, अरे ये रही ट्रिक हमारी, plane, P L A N E, E से हो गया इकॉर्निया, इकॉर्निया मैंने बताया था, most problematic aquatic weed of the world, beautiful flowers and shape of the leaves के लिए इंट्रोड्यूस किया था, स्टैंडिंग फ्रेश वाटर में लगता है, ऑफसेट्स के थ्रू प्रोड्यूस करता है, बहुत तेजी से मल्टीप्लाई करता है जिसके पहले कि हम उसे निकाल सकें, वाटर बॉडीज वगैरह को ब्लॉक कर देता है, सारा ऑक्सीजन ड्रेन कर देता है और बाकी सारे पेड़ जानवर मर जाते हैं। एलियन स्पीशीज फॉरेन स्पीशीज है। नाउ पी से पार्थीनियम, ये अपन ने पढ़ी है sexual reproduction in flowering plants में, जिसे कैरेट ग्रास भी बोलते हैं, हम जानते हैं। इंपोर्टेड वीड के साथ आई थी और इसके पोलन्स बहुत जबरदस्त एलर्जी भी करते हैं। नाउ एल से है लेंटाना, लेंटाना। अच्छा, इकॉर्निया को तो वाटर हाइसिंथ भी बोलते हैं, वो हम ऑलरेडी जानते हैं, वाटर हाइसिंथ। नाउ इसके बाद स्टूडेंट्स ए से है, ये देखो दिखाती हूँ आपको, ए से देखो क्या याद रखना है हमें। नाइल पर्च जो है, नाइल पर्च एन से, ईस्ट अफ्रीका में लेक विक्टोरिया है, वहां पर नाइल पर्च को इंट्रोड्यूस किया गया, तो वहां पे रहने वाली छोटी छोटी मछलियां, चिचिलिड फिशेस जो हैं, 200 से ज्यादा मछलियों की स्पीशीज एक्सटिंक्ट हो गई। नाइल पर्च लिख लो मेरे साथ साथ सब, नाइल पर्च कहाँ इंट्रोड्यूस की है, ये सब एक साथ लिख लो, बहुत इंपॉर्टेंट है ये examples. Lake Victoria, East Africa, और इसने क्या किया, मोर देन 200 चिचलिड, छोटी छोटी मछलियां वहां पे मिलने वाली, उनको एक्सटिंक्ट करवा दिया, उनका खाना पीना खा गई, वो बेचारी भूखी मर गई, मोर देन 200। नाउ ए से African, African catfish Clarias gariepinus, African catfish Clarias gariepinus, gariepinus. जब इसे हमने इंट्रोड्यूस किया स्टूडेंट्स, तो हमारी नदियों में कई सारी वहां मिलने वाली जो छोटी छोटी कैट फिशेस हैं उन्हें सकेली ने ये निपटा दिया। क्यों? क्योंकि ये एक एलियन स्पीशीज है, इसका नेचुरल शिकारी नहीं है। तो parthenium, lantana, African catfish, Nile perch और इकॉर्निया, ये तीन पेड़ हैं, वन टू फाइव नंबर वाले ये दो जानवर हैं, ये सब एलियन स्पीशीज के एग्जाम्पल्स हैं। चलो अब तीसरा को एक्सटिंक्शन। को एक्सटिंक्शन तभी होगा जब म्यूचुअलिज्म है, एक स्पीशीज दूसरी स्पीशीज के बिना रह ही नहीं सकती है। जैसे अगर एक होस्ट फिश एक्सटिंक्ट हो गई तो उस पे मिलने वाले पैरासाइट्स भी एक्सटिंक्ट हो जाएंगे। इसी तरह प्लांट पॉलिनेटर म्यूचुअलिज्म हमने पढ़ा है, यक्का अगर गया तो मौत भी जाएगा, मौत गया तो यक्का भी जाएगा, ये दोनों एग्जाम्पल्स हो गए। अब चौथा रीजन है ओवर एक्सप्लॉइटेशन। देखो हम नेचर पर डिपेंडेंट हैं, फूड के लिए, शेल्टर के लिए, लकड़ी के लिए, खाने पीने के लिए। हमें जंगल में से फल फूल सब लेने तो पड़ेंगे, नीड है, जरूरत है, पर जब नीड ग्रीड में बदल जाए, नीड टर्न्स इनटू ग्रीड, जब लालच में बदल जाए तो हम ओवर हैबिटेट लॉस करेंगे, ओवर एक्सप्लॉइटेशन करेंगे और उसके कारण बहुत सारी स्पीशीज का लॉस हो रहा है। शिकार करेंगे ज़्यादा, हाथी मारते थे हाथी दांत के लिए जैसे, तो कई सारी एक्सटिंक्ट स्पीशीज हैं जिनके शिकार पर बैन लग चुका है। सलमान खान पे जैसे जो केस चल रहा है वो एंडेंजर्ड स्पीशीज है, थ्रेटेंड स्पीशीज है, उसका शिकार करा था, इसीलिए इतना बड़ा केस बना हुआ है, राइट। तो ये कह रहे हैं कि पिछले 500 सालों में कई सारी स्पीशीज लॉस हुई हैं। स्टेलार सी काउ तो हमने पढ़ा ही था, हमने क्या क्या पढ़ा था? आपने मुझे डीएम किया यानी डोडो फ्रॉम मॉरिशस, फिर आपने मुझसे क्वेश्चन आंसर पूछे, क्वेश्चन आंसर यानी क्वागा फ्रॉम अफ्रीका। आपने क्वेश्चन पूछा था, यानी थाइलासीन फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया, फिर Steller sea cow from Russia और बाली जावन एंड कैस्पियन, वो तीन टाइगर की सब स्पीशीज अपन ने पढ़ी थी, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर Steller sea cow and passenger pigeon भी दिया हुआ है, कबूतर एक तरह पैसेंजर पिजन, ये भी ओवर एक्सप्लॉइटेशन के कारण से, यानी इनका शिकार कर करके इनको मार दिया गया है, तो ये बिल्कुल अच्छे से अपनी टिप्स पर होना चाहिए। तो habitat loss and fragmentation, alien species invasion, over exploitation and co extinction, ये चार रीजंस हैं biodiversity लॉस के, ठीक है। हाँ अभी तो नहीं हुई जेल, चलिए आगे बढ़ जाते हैं अपन। अब आ जाओ अपन देखते हैं कि biodiversity को हमें क्यों कंजर्व करना चाहिए, क्यों हमें स्पीशीज को बचाना चाहिए। NCERT कहती है देखो तीन कारण है। अगर हम थोड़ी नैरो सोच रखें, नैरो, तो मैं क्या कहूँगी यार मेरे को उससे चीजें मिलती हैं, प्रोडक्ट्स मिलते हैं, जैसे मुझे उससे फॉडर चारा मिलेगा, फाइबर्स मिलेंगे, आ, मुझे फूड मिलेगा, खाना, ये फल सब्जी वगैरह, स्पाइसेस मिलेंगी, कंस्ट्रक्शन के लिए मटेरियल लकड़ी वगैरह मिलेगी, इंस्ट्रूमेंट्स बनाने के लिए मिलेगा मुझे लकड़ी, आ, ये जितने भी अपने बैट है, रैकेट है, विकेट्स हैं, वो बनाने के लिए लकड़ी मिलेगी, या मुझे जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, गिटार है, सितार है, हारमोनियम है, उसको बनाने के लिए मिलेगी। इवन दवाइयाँ, ड्रग्स, बहुत सारी दवाइयाँ हैं जो पेड़ों से मिलती हैं। तो ये मैं नैरो सोच रही हूँ, नैरो, मैं ज्यादा बड़ी बड़ी बातें नहीं कर रही हूँ महानता की, सिंपल नैरो। तो पहला है narrow utilitarian, narrow utilitarian, narrow, narrow में आ जाते हैं प्रोडक्ट्स जिनसे डायरेक्ट पैसा मिलेगा, डायरेक्ट इकोनॉमिक बेनिफिट्स। इसको आप याद रखना F three C I D, F three C I D, F three food, fibre, firewood. Food में सब आ जाएगा, अनाज, दालें, फल, सब्जी सब आ जाएगा। Then construction material, then industrial products जैसे टैनिन, रेजिन, परफ्यूम, लुब्रिकेंट्स, ये सब चंदन, मोगरा, उन सब के परफ्यूम डिओज बनते हैं। और डी से आ जाएगा ड्रग्स, डी से ड्रग्स। 25% से ज्यादा ड्रग्स हैं जो दवाइयां हैं जो पेड़ों से मिलती हैं। करीब 25,000 पेड़ों की स्पीशीज हैं डियर स्टूडेंट्स जो ट्रेडिशनल मेडिसिन है, जैसे तुलसी, नीम, हल्दी, ये सब पेड़ ट्रेडिशनल मेडिसिन हैं, ट्रेडिशनल मेडिसिन हैं। एक वर्ड आता है bio प्रोस्पेक्टिंग। देखो bio से रिलेटेड बहुत सारे वर्ड्स हैं, बायोटेक्नोलॉजी, bio इंफॉर्मेटिक्स कहाँ पढ़ते हैं बताओ? bio इंफॉर्मेटिक्स कहाँ पढ़ते हैं, क्या पढ़ा है? मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस में, ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट में, हाई स्पीड कंप्यूटेशनल डिवाइसेस बनाने वाला, बिल्कुल बिल्कुल सही लिखा है। सबसे पहले सम्राट ने और हार्ट लैडर ने आंसर दिया है, बिल्कुल। नहीं, ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट में पढ़ा है शेख अपन ने, ये बायोटेक्नोलॉजी में नहीं पढ़ा। फिर दूसरा अपन पढ़ते हैं बायोफोर्टिफिकेशन, ये कहाँ पढ़ाया है बोलो? ये अभी पब्लिश नहीं हुआ है लेक्चर आपका, जल्दी हो जाएगा। प्लांट ब्रीडिंग में पढ़ते हैं, strategies for enhancement in food production में। बायोफोर्टिफिकेशन मतलब न्यूट्रिशनल क्वालिटी फूड की बढ़ा देना। थोड़ा थोड़ा याद आ रहा है, जिसमें चावल की आयरन रिच वेराइटीज बनाई है, पांच गुना ज्यादा आयरन है। गेहूं की एटलस 66 जिसमें प्रोटीन कंटेंट हाई है। मेज की 2000 में वेराइटीज बनाई है जिसमें दो गुना लाइसिन ट्रिप्टोफैन है, तो वो सब हो गया। फिर बायोपायरेसी, बायोएथिक्स, ये बायोपायरेसी चोरी करना हो गया, पेटेंट जो लेते हैं वो bio पेटेंट हो गया, और फिर बायोएथिक्स हो गया। ये सब बायोटेक्नोलॉजी में पढ़े अपन ने। बायोपायरेसी के तो एग्जाम्पल्स भी पढ़े हैं अपन ने, नीम, टर्मरिक, बासमती चावल, उनकी बायोपायरेसी कर ली थी, पेटेंट्स ले लिए थे, याद आ रहा है। लेकिन यहां हम जो पढ़ रहे हैं वो है बायो प्रोस्पेक्टिंग। bio प्रोस्पेक्टिंग का क्या मतलब है? प्रोस्पेक्ट्स, प्रोस्पेक्ट्स मतलब ऑप्शंस ढूंढना। जैसे अपन बोलते हैं कि मेरे, मैंने मेरे पास ट्वेल्थ में मैथ्स है तो मेरे पे क्या क्या प्रोस्पेक्ट्स है, मतलब क्या ऑप्शंस है, मैं क्या क्या कर सकती हूँ। तो bio प्रोस्पेक्टिंग का मतलब है जब मैं पेड़ों को ढूंढूंगी जंगल में जाके कि किस पेड़ से मुझे कुछ और पैसा कमाने वाला, इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस, इकोनॉमिक बेनिफिट वाला प्रोडक्ट मिल सकता है, उसे कहेंगे। सो एक्सप्लोरिंग मॉलिक्यूलर, जेनेटिक या स्पीशीज लेवल पर प्रोडक्ट्स ऑफ इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस, उसे बोलते हैं bio प्रोस्पेक्टिंग। ठीक है, क्लियर हो गया। तो F three C I D, आ जाओ मेरे साथ याद करो। F three C I D मतलब food, fibre, firewood, food, fibre, firewood, construction material, industrial material and drugs. 25% से ज्यादा ड्रग्स पेड़ों से मिलती हैं। चलो अब दूसरा है ब्रॉडली यूटिलेरियन। अगर मैं थोड़ा बड़ा सोचूं, भाई मेरे को डायरेक्ट पैसा कमाने से मतलब नहीं है, लेकिन मैं सर्विसेज की बात करूं जो इकोसिस्टम हमें देता है। जैसे मैं कहूंगी यार पेड़ मत काटो क्योंकि उससे ऑक्सीजन मिलती है, ऑक्सीजन वो biodiversity मेंटेन करेगा तो इकोसिस्टम स्टेबल होगा। पॉलिनेटर्स को मत मारो, मत खत्म करो, नहीं तो पॉलिनेशन कैसे होगा। खूबसूरती, जब हम बहुत परेशान होते हैं, हम गार्डन में जाके बैठते हैं, किसी फूल को खिलता हुआ देखते हैं, सुंदर सुंदर कलरफुल फूल देखते हैं, किसी चिड़िया का, बुलबुल का गाना सुनते हैं, तो अपना मन खुश हो जाता है। एस्थेटिक वैल्यू, खूबसूरती के लिए। कल्चरल वैल्यू, सांस्कृतिक वैल्यू है। स्पिरिचुअल वैल्यू है। नीम, पीपल, पीपल को पूजा जाता है, तुलसी को पूजा जाता है। तो अगर मैं लार्ज स्केल पे सोचूं, थोड़ा ब्रॉड माइंडेड होके, तो सेकंड हो गया ब्रॉडली यूटिलेरियन, ब्रॉडली यूटिलेरियन, इसमें मैं सर्विसेज की बात कर रही हूं जो नेचर हमें प्रोवाइड करता है, पैसा कमाने की बात नहीं कर रही हूं डायरेक्ट। चलो इसमें क्या क्या आ जाएगा। नंबर वन, हमें ऑक्सीजन मिलती है, number one oxygen. Student NCERT में लिखा है कि अमेज़न का जो जंगल है वो 20% ऑक्सीजन हमें दे रहा है फोटोसिंथेसिस करके, तो oxygen. Then number two pollination, अगर पॉलिनेशन नहीं होगा तो पेड़ की स्पीशीज जो है वो धीरे धीरे लुप्त हो जाएगी, ठीक है। जैसे bee, bumble bee, birds, bats, हमने सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में पढ़ा है, ये सब पॉलिनेटर्स होते हैं। Now number three, number three कहां गया? अरे एस्थेटिक वैल्यू, अच्छा एस्थेटिक वर्ड नहीं लिखा है यहाँ, ये रहा ना एस्थेटिक, एस्थेटिक प्लेजर, खूबसूरती। जैसे हम एक जंगल से गुजर रहे हैं, एक फूल को खिलता हुआ देख रहे हैं, एक बुलबुल का गाना सुन रहे हैं, ये एस्थेटिक हो गया। तो क्या क्या हो गया इसमें? इसमें तीन चीजें आ गई, एक ऑक्सीजन, दूसरा पॉलिनेशन और तीसरा एस्थेटिक्स। तीसरा, तीसरा कारण क्या हो सकता है? तीसरा रीजन, तीसरा एथिकल। एथिकल भाई ना मैं पैसे के बारे में सोच रही हूँ, ना मैं सर्विसेज के बारे में सोच रही हूँ, मैं तो ये बोल रही हूँ मेरी नैतिक ड्यूटी है कि अगर ये स्पीशीज मैं देख रही हूँ तो आगे आने वाली जनरेशंस भी देखें। भले ही उसका हो सकता है पैसा देने में, भाई एक पेड़ है ना पैसा मिल रहा है उससे किसी प्रोडक्ट से, ना वो ऑक्सीजन दे रहा है, ना पॉलिनेशन कर रहा है, वो वो जानवर है मान लो, तो ऐसे थोड़ी उसको मार दो फिर। नहीं, हमारी नैतिक, हमारी धार्मिक, हमारा, हमारी धार्मिक ड्यूटी है ये, हमारी नैतिकता, मॉरल ड्यूटी है, धार्मिक तो नहीं बोलना चाहिए, मॉरल ड्यूटी है कि हम उसे अगली जनरेशन को पास करें, ठीक है, we pass on to the next generation. चलो डन, ये सारा कुछ हो गया, we pass on to the next generation. कहाँ गया भाई? Yes, pass on our legacy to the future generation. तो तीन चीजें हो गई, बड़ी आसान है। नैरोली यूटिलेरियन, नैरो सोच प्रोडक्ट्स के लिए, F three C I D, बोलो मेरे साथ, food, fibre, firewood, C I D, construction material, industrial material and drugs. Number two, broadly utilitarian, broadly pollinators, photosynthesis से ऑक्सीजन का मिलना और एस्थेटिक ब्यूटी। और नंबर थ्री एथिकल। तो narrowly utilitarian, broadly utilitarian and ethical, ये तीन रीजंस हैं why should we conserve biodiversity. और biodiversity का लॉस क्यों हो रहा है? Evil quadrant, four reasons: habitat loss and fragmentation, co extinction, alien species invasion and when need turns into greed यानी ओवर एक्सप्लॉयटेशन। ओवर एक्सप्लॉयटेशन में हमने पढ़ा है passenger pigeon, Steller sea cow का एक्सटिंक्शन। एलियन स्पीशीज में प्लेन पढ़ा है हमने, parthenium, lantana, African catfish, Gariepus pinus, then N से Nile perch and then E से कॉर्निया। हो गया, ठीक है। ऑफलाइन कोटा, कोटा पीडब्ल्यू विद्यापीठ। चलो अब आ जाओ, हम इसे कैसे कंजर्व करें। तो हमने पढ़ा क्यों लॉस हो रहा है, लॉस होने से इकोसिस्टम की स्टेबिलिटी कैसे डिस्टर्ब हो रही है, यानी स्टेबल इकोसिस्टम का क्या मतलब है, डिस्टर्ब होने का क्या मतलब है, क्यों लॉस हो रहा है, क्यों बचाना चाहिए, अब आ जाओ कैसे बचाना चाहिए। अब ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, एक मिनट का टाइम लो और पहले ये सारा कुछ अपने दिमाग में एक बार चला लो अच्छे से। Reasons for biodiversity loss, four reasons and three reasons why should we conserve. फिर आ जाओ मैं बात करती हूँ कैसे कंजर्व करना है, how should we conserve. Most important topic, most important topic, come on everybody करिए। इकोसिस्टम मैं ही पढ़ाऊंगी स्टूडेंट्स, इकोसिस्टम की जल्दी हमारी लाइव क्लास होगी, डोंट वरी। माइक्रोब्स मैंने रिकॉर्डेड फॉर्म में डाल दिया है, उसको जरूर देख लेना सब, ठीक है। संकेत कह रहे हैं टीचर आपकी ट्रिक्स से Botany हो गया, चलो आई एम वेरी हैप्पी, मुझे खुशी है कि मैं आप लोगों की हेल्प कर पा रही हूँ। Thank you, thank you, thanks to you. देखो थोड़े बहुत आपके सवालों के तो जवाब देने पड़ते हैं, फालतू सवाल के जवाब तो मैं नहीं दूंगी, पर थोड़े बहुत सवाल जवाब देने पड़ते हैं, तभी तो वो लाइव का मतलब है ना, अदरवाइज तो आप लोग फिर अलग से मैसेज करके मुझे पूछते रहते हैं। नेगेटिविटी की फीलिंग इसलिए आ रही है क्योंकि अपन पढ़ने में चूक कर रहे हैं। अगर अपन पढ़ेंगे तो नेगेटिविटी आने के लिए समय ही कम बचेगा, है ना, ठीक है। प्लान्ड वे में पढ़ाई करो, उसके बाद जो ना ईश्वर पे छोड़ो। दो पंख हैं ये स्टूडेंट्स, एक सेल्फ एफर्ट और दूसरा ईश्वर की कृपा। आप अपनी मेहनत करिए और फिर भगवान जो करेंगे अच्छा करेंगे, आपके लिए जो बेस्ट होगा वो देंगे। वो डॉक्टर बनना भी हो सकता है, नहीं बनना भी हो सकता है, पर थोड़ा फेथ रखो फिर। पर प्रॉब्लम क्या होती है, अपना एक पहला पंख ही टूटा हुआ है, इसीलिए अपने को दूसरे पे भी भरोसा नहीं होता। अपनी मेहनत में कमी रहती है, अपन पूरा दे नहीं पाते, अपन को यही लगता है काश और पढ़ लेता, काश टाइम वेस्ट कम कर देता, इसीलिए अपन को ईश्वर की कृपा पे भी भरोसा नहीं होता। दो पंख है, दोनों के साथ ही उड़ान भरी जा सकती है, पर अपना काम है पहले पंख को दुरुस्त करना एकदम, ठीक है। चलिए, हाँ चलो आ जाओ। अब कैसे कंजर्व करना है, देखो ये बहुत इजी अगर अपन ने समझ लिया। समझो how to conserve biodiversity, full concentration से सबको सुनना है मुझे। देखो मान लो मुझे एक शेर को बचाना है, उसकी स्पीशीज लुप्त हो रही है, तो अगर मैं पूरे जंगल को ही बचा लूं, सहेज लूं, कंजर्व कर लूं, तो वो शेर भी बच जाएगा। यानी मैंने शेर को उसी के घर में प्रोटेक्ट कर दिया जहां वो है, ऑन साइट, उसी के घर में। इसे इन सिटू conservation बोलते हैं, इन सिटू यानी ऑन साइट, जहां है वहीं पर। To save the tiger I have save the entire forest. पर मान लो मेरे पास इतना टाइम नहीं है, शेर को तो बचाना है, तो मैंने फटाफट से उस शेर को निकाला जितने वो शेर थे और उन्हें जू में रख दिया, मैन मेड कंडीशन में रख दिया, उन्हें उनके घर से बाहर निकालकर दूसरी जगह पे कंजर्व कर दिया। इसे बोल देंगे एक्स सिटू conservation. कितना इजी है। चलो तो एक्स सिटू conservation में क्या क्या आ जाएगा, जैसे जूलॉजिकल पार्क यानी जू आ जाएंगे इसमें, ये हमने लिविंग वर्ल्ड में भी पढ़ा था, जहां पे मैन मेड कंडीशंस में, केयर में ऑलमोस्ट सेम कंडीशन कोशिश करके क्रिएट करके उनको हम थ्रेटेंड स्पीशीज जो है ना, जिन्हें बड़ा खतरा है, समय लगेगा कब हम जंगल को सहेजेंगे, उन्हें बाहर निकाल के जू में हम कंजर्व कर देते हैं। नाउ दूसरा, पेड़ों को कंजर्व करना है ऐसे ही अगर उनके घर के बाहर, तो बोटेनिकल गार्डन्स अपन ने पढ़े थे, ये दोनों अपन ने टैक्सोनॉमिक एड्स में भी पढ़ा हुआ है, ठीक है। चलो अब तीसरा, वाइल्ड लाइफ सफारीज होती हैं। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी नहीं बोला मैंने, सफारी पार्क्स होते हैं, सफारी उसमें। अच्छा, इसके बाद बैंक बना लो, जैसे पोलन कंजर्व करना है पोलन बैंक, सीड कंजर्व करना है seed bank, sperm semen conserve करना है सीमन बैंक होते हैं। तो pollen bank, seed bank, semen banks, ये सब बैंक्स होते हैं। अपन ऑलरेडी जगह जगह पढ़ चुके हैं कि minus one ninety six degree Celsius liquid nitrogen में इन्हें स्टोर कर देते हैं, कंजर्व कर देते हैं, ताकि बाद में कभी जब ज़रूरत है प्लांट ब्रीडिंग प्रोग्राम में, क्योंकि पोलन की सीड की वायबिलिटी होती है, लाइफ होती है, उसके बाद फिर वो फेल हो जाएंगे जर्मिनेट होने से, पॉलिनेट होने से, तो हम उसको लिक्विड नाइट्रोजन में कंजर्व कर देंगे ताकि हम उसे जब चाहें, जब मन है तब यूज कर सकते हैं। मैंने आपको आईवीएफ में भी बताया था, हस्बैंड बाहर पोस्टेड है, फॉलिकल डेवलप जब होगा तब हस्बैंड नहीं रहेगा, जब हम ओवम पिकअप करेंगे तो सीमन जो है उसे लेकर पहले ही फ्रीज कर देते हैं हम। तो ये सब एक्स सिटू conservation है। अब इन सिटू में क्या आएगा भाई, इन सिटू में आपको पता है नेशनल पार्क्स आते हैं, national parks, then wild life sanctuaries आती हैं, वाइल्ड लाइफ सफारी नहीं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। आपको मालूम है सेंचुरी थोड़ी छोटी होती है, नेशनल पार्क बड़ा होता है। सेंचुरी में जनरली जानवर जैसे बर्ड सेंचुरी वगैरह होती है, और नेशनल पार्क और बड़ा एरिया होता है, जैसे क्यालियोदियो नेशनल पार्क हमने पढ़ा है, Panna national park, Kanha national park, Gir के जंगल, ये ये सब नेशनल पार्क्स हैं। और इनसे भी बड़ा होता है bio रिजर्व, bio रिजर्व।
तो bio रिजर्व सबसे बड़ा है, नेशनल पार्क उससे छोटा है और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी उससे भी छोटी होती है। बायोस्फीयर रिजर्व में क्या करते हैं? bio रिजर्व में एक कोर एरिया होता है, कोर एरिया, यहाँ पर उन जानवरों को रखते हैं जो हाईली थ्रेटेंड है। यहाँ किसी का जाना अलाउड नहीं होता, खाली मैनेजमेंट करने वाले लोग जा सकते हैं। इसके बाद एक बफर जोन आता है। बफर जोन में थोड़ा बहुत जैसे डिस्कवरी चैनल है, नेशनल ज्योग्राफिक चैनल वाले हैं, डॉक्यूमेंट्री बनाने वाले हैं, फोटोग्राफी करने वाले हैं, उनको थोड़ी बहुत एक्टिविटी अलाउ होती है। हंटिंग तो ऑब्वियसली कहीं अलाउ नहीं है। और उसके बाद ट्रांजिशन एरिया आता है। ट्रांजिशन एरिया, ट्रांजिशन एरिया में इंसान घर बना के भी रह सकते हैं, थोड़े बहुत वहां के लोकल्स के घर भी बने रहते हैं। और इसके बाद फिर शहर आ जाएगा, शहर या गांव आ जाएगा। तो ट्रांजिशन मतलब इसके बाद शहर गांव आ जाएगा। तो bio रिजर्व जो है इसके अंदर, बायोस्फीयर रिजर्व जो होता है इसके अंदर हम conservation भी कर रहे हैं पेड़ जानवरों का, और ह्यूमन सेटलमेंट भी थोड़ा बहुत अलाउ होता है इस एरिया में, केवल ट्रांजिशन जोन में। और नेशनल पार्क्स, फिर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये सब हम उस जंगल को ही सहेज रहे हैं जहां पर हमें उस पेड़ या जानवर को सहेजना है। ठीक है, चलो अब इसके बाद इसमें आ जाता है सेक्रेड ग्रूव्स। सेक्रेड ग्रूव्स मतलब जैसे मेघालय में जयंती एंड खासी हिल्स हैं, वहां पर जैन टेम्पल्स हैं, तो जैनियों ने धार्मिक ग्राउंड्स पर आस्था के साथ उस जंगल को सहेजा हुआ है। स्टूडेंट्स, कई सारे पेड़ ऐसे हैं जो पूरी दुनिया में काट दिए गए हैं, पर इस खासी जयंतिया हिल्स में आज भी मौजूद हैं, बचाए गए हैं सेक्रेड धार्मिक भावनाओं के कारण से। जैसे पुष्कर लेक है, उसे सेक्रेड लेक बोलते हैं, वहां पे कई सारे क्रोकोडाइल्स आज भी नहीं मारे गए हैं क्योंकि धार्मिक बैकग्राउंड्स पर वहां पर हंटिंग अलाउ नहीं होती है। तो ये सेक्रेड ग्रूव्स हो गए। नाउ इसके बाद आता है हॉटस्पॉट्स। हॉटस्पॉट्स बड़े मजेदार हैं, समझो। हॉटस्पॉट का क्या मतलब है, हॉट का क्या मतलब होता है? हॉट न्यूज, गर्मा गर्म न्यूज, हॉट न्यूज। हॉटस्पॉट मतलब ये ऐसे स्पॉट्स हैं, ऐसे एरियाज हैं जिनका एरिया तो बहुत कम है पर वहां पे biodiversity बहुत है और कई स्पीशीज वहां की एंडेमिक स्पीशीज है, मतलब वो वहीं मिलती है और कहीं नहीं मिलती। अगर हमने उस छोटे से एरिया को बचा लिया तो हम प्रजाति के स्पीशीज के लुप्त होने की, एक्सटिंक्शन की रेट को काफी कम कर सकते हैं। एनसीईआरटी लिखते हैं थर्टी परसेंट तक कम कर सकते हैं। ये मात्र टू परसेंट से भी कम एरिया है, पर अगर हमने इसे बचा लिया इस एरिया को, तो हम थर्टी परसेंट तक ऑन गोइंग एक्सटिंक्शन की जो रेट है उसे हम रिड्यूस कर सकते हैं, रिड्यूस कर सकते हैं तीस प्रतिशत तक। अगर सौ स्पीशीज लुप्त हो रही है तो सेवेंटी लुप्त होंगी, तीस बच जाएंगी, मात्र दो परसेंट से भी कम एरिया को बचाने के लिए। एनसीईआरटी लिखती है पहले 25 हॉटस्पॉट थे, अब 9 और जुड़ गए, यानी 34 हॉटस्पॉट्स हैं इन द वर्ल्ड। पूरी दुनिया में 34 हॉटस्पॉट्स हैं, इंडिया में तीन हॉटस्पॉट्स आते हैं, अभी नाम बताती हूँ। यहाँ पर biodiversity बहुत ज्यादा है, हाई biodiversity, स्पीशीज रिचनेस है।
और हाई डिग्री ऑफ एंडेमिज्म, कई स्पीशीज हैं जो केवल यहीं पाई जाती हैं और कहीं नहीं पाई जाती। एंडेमिज्म अगर यहाँ बचा लिया तो पूरी दुनिया में वो बच जाएँगी। इंडिया में तीन है जिनके नाम अभी बताती हूँ, ठीक है। क्लियर हो गया अच्छे से? भाई अपनी पर्सनल चैट्स मत करो, जिसको पर्सनल चैटिंग करनी है वो कोई दूसरी लाइव में जाओ, बिल्कुल भी मत करो, या नंबर एक्सचेंज करके उस पर चैटिंग करो, ठीक है। चलो आ जाओ, अब इसको यहाँ दिखाती हूँ आपको। देखो in situ conservation, in situ conservation, one second, in situ, in situ में हम क्या कर रहे हैं, biodiversity hotspots, high level of species biodiversity and high degree of endemism. इसे लो डिग्री कर देंगे तो गलत हो जाएगा, ठीक है। नाउ पहले 25 थे, अब 9 और जुड़ गए, यानी टोटल 34 हो गए, ठीक है। यहाँ पर अगर हमने एरिया लेस देन 2% है, एरिया कवर जो है, लेकिन 30% तक हम रिड्यूस कर सकते हैं एक्सटिंक्शन की रेट को। इनमें से 3 इंडिया में है, आइए नोट करिए कौन कौन से, आपको याद कराती हूँ, बड़ा आसान है। देखो सबसे पहले टॉप पे हिमालय, हिमालय से बर्मा की तरफ आओ, भूटान बर्मा, तो इंडो बर्मन हो गया, और इस तरफ आएँगे तो वेस्टर्न घाट और श्रीलंका हो गया। देखो कैसे याद करेंगे, देखो बहुत आसान है। पहला हो गया इसमें ऊपर टॉप पे हिमालय, हिमालय से ईस्ट की तरफ जाओगे तो इंडो बर्मन बॉर्डर आ जाता है, इंडो बर्मन वहाँ पे भी हिमालयाज ही हैं। और अगर वेस्ट की तरफ आ गए, गुजरात की तरफ, तो वेस्टर्न घाट्स, और वेस्टर्न घाट से और नीचे गए तो श्रीलंका आ जाएगा, श्रीलंका। तो ये तीन हमें आने चाहिए, हिमालय, इंडो बर्मन ईस्टर्न की तरफ हो गया, और वेस्टर्न घाट एंड श्रीलंका। अच्छे से समझ में आ गया, ठीक है। ब्रांड ए के आप जाओ यहाँ से, आपकी जरूरत नहीं है यहाँ पे, क्यों टाइम वेस्ट कर रहे हो आप इस लाइव क्लास में अपना। चलो पढ़ने दो इन लोगों को। अब इंडिया में 90 नेशनल पार्क्स हैं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ज्यादा होंगी क्योंकि wild life sanctuary national park से छोटी होती है तो ज्यादा होंगी। यहाँ थ्योरी में 448 लिखा है, एनसीईआरटी की समरी में मोर देन 50 लिख दिया है। और बायोस्फीयर रिजर्व सबसे कम होंगे क्योंकि वो और बड़े होते हैं, तो 14 बायोस्फीयर रिजर्व है। हम यही लिख लेते हैं ये सारी चीजें। ये है 14 बायोस्फीयर रिजर्व, 14 नेशनल पार्क्स हैं 90, और ये है 448, और समरी में लिखा हुआ है मोर देन 450 सेंचुरीज है, ठीक है। इतना क्लियर हो गया, चलो आगे बढ़ते हैं अपन। इसके अलावा सेक्रेड ग्रूव, सेक्रेड ग्रूव्स हमको याद रखना है। पहले Khasi and Jaintia hills Meghalaya, then Rajasthan में स्टूडेंट पूरी पर्वत की श्रृंखला को अरावली बोलते हैं, तो Aravalli hills Rajasthan, then western Ghat of Karnataka and Maharashtra, और फिर सरगुजा, चंदा एंड बस्तर एरियाज हैं एमपी के अंदर, सरगुजा, चंदा एंड बस्तर एरियाज। ये लिखते हैं कि मेघालय में कई सारी थ्रेटेंड स्पीशीज के आखिरी घर ये जंगल ही बचे हैं। तो चार हमें आने चाहिए। एंडेमिज्म का मतलब होता है, एंडेमिज्म का मतलब जो स्पीशीज वहीं मिलती है और कहीं नहीं मिलती है, अगर आपने उस एरिया में बचा लिया तो लुप्त होने से बच जाएगी। ठीक है, Shakeel RRC batch, God bless you. Ecology पढ़ लो यहाँ पूरी मुझसे, ठीक है। तो ये चार एरियाज हमें आने चाहिए, इनको अच्छे से ध्यान रख लेना। चलो, तो इंडिया का पहला national park Jim Corbett national park था, और वर्ल्ड का पहला येलोस्टोन आपसे नहीं पूछेंगे, इसको छोड़ देते हैं अपन। बायोस्फीयर रिजर्व में मैंने आपको बता दिया, कोर एरिया, बफर एरिया और ट्रांजिशन जोन है जहां पे ह्यूमन सेटलमेंट अलाउड होता है, ये इंपॉर्टेंट है, ह्यूमन एक्टिविटीज यहीं पर अलाउड होती है। चलो अब एक्स सिटू, एक्स सिटू में बोटानिकल गार्डन हो गया, जूलॉजिकल पार्क हो गया, वाइल्ड लाइफ सफारीज हो गई, और इसके अलावा बैंक्स हो गए, बैंक्स जिसमें सीड बैंक, पोलन बैंक, वो सारे जितने भी बैंक्स हैं, गैमीट्स वगैरह को भी हम, एग्स वगैरह को भी हम इसमें रख सकते हैं। और फिर प्लांट टिश्यू कल्चर से क्रायो प्रिजर्वेशन कर रहे हैं, ठंडी लिक्विड नाइट्रोजन, कोल्ड गैस होती है minus one ninety six degree Celsius पर। संकेत, एंडेमिज्म क्लियर हो गया, ठीक है। अक्षता आ गया समझ में, हो गया क्लियर हो गया सबको। चलो अब ये Tricks हैं स्टूडेंट, पर ये Tricks कोई बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, मैंने आपको फ्लो चार्ट बना के समझा दिया। जैसे hotspot, wild life sanctuary, sacred grove, biosphere reserve और नेशनल पार्क, हॉट सुंदरबन, ये पांच आते हैं इन सिटू में। और सफारी, क्रायो प्रिजर्वेशन, ये सारी बैंक्स आ गई, जूलॉजिकल पार्क, बोटानिकल गार्डन्स, ये आते हैं अपने एक्स सिटू में। इस पे बहुत क्वेश्चन आता है, which of the following is in situ या which of the following is ex situ. इसको अच्छे से दिमाग में फिट कर लो। ये बायोस्फीयर रिजर्व होगा, रुको मैं ढंग से लिख देती हूँ थोड़ा, रुको आप कंफ्यूज मत होना, गड़बड़ नहीं कर देना, क्योंकि नेशनल पार्क इधर हो गया, बायोस्फीयर रिजर्व, बायोस्फीयर रिजर्व ये सबसे बड़े होते हैं चौदह, और ट्रांजिशन जोन में ह्यूमन सेटलमेंट होता है। तो पांच इन सिटू और चार एक्स सिटू, इनमें से which of the following is in situ, is ex situ, is not in situ, is not ex situ, ऐसे करके क्वेश्चंस बनते हैं। दो हज़ार बाईस में भी तीन क्वेश्चन आए हैं इस चैप्टर से, बहुत इंपॉर्टेंट है। आ जाओ फटाफट से पढ़ो, पढ़ो फटाफट से, करिए स्टूडेंट्स एक बार क्लियर, अच्छे से इसको रिवाइज कर लो, कुछ भी नहीं मिस होना चाहिए अपना। अभी के अभी, अभी के अभी रिवाइज करो। हाँ मैं साइड में हो गई, ले लो स्क्रीनशॉट, लेकिन अभी इसको रिवाइज करो, hand to hand, hand to hand learn करो। बाद में करेंगे नहीं होना चाहिए, बाद बाद में कुछ नहीं करना है, अभी करना है याद। इंपॉर्टेंट चैप्टर है डियर स्टूडेंट्स। तीन क्वेश्चन आए हैं दो हज़ार बाईस में भी, तीन से चार क्वेश्चन आ जाते हैं स्टूडेंट्स इससे।
और ज्यादा भी आ सकते हैं, कहीं कोई रूल तो लिखा नहीं है कितने आएंगे, पर इतना समझ लो आप कि इकोलॉजी से कुल मिला के 12-14 क्वेश्चंस तक आते हैं। और इकोलॉजी अगर अपनी स्ट्रांग हो गई ना तो अपने को बहुत बड़ा एडवांटेज मिलता है, क्योंकि प्लांट फिजियोलॉजी और इकोलॉजी ज्यादातर स्टूडेंट्स की वीक होती है, अपने को स्ट्रांग रखनी है। और एक चीज और इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स, इसके एग्जाम्पल जरूर अलग से लिख लेना जहां जहां मैंने बताए हैं, तो वो आखिरी में रिविजन करने में बहुत हेल्प करेगा। ठीक है प्रदीप, अब मैं ऐसे ही करती हूँ, अब तो जब क्वेश्चन, अच्छा इसमें भी ठीक है, मैं इसमें भी साइड हो जाऊंगी, पहले क्वेश्चन आपको पढ़ने दूंगी। ठीक है, कोटा में विद्यापीठ पीडब्ल्यू वहीं पढ़ाती हूँ। अभी मेरा कोई ऑफलाइन नहीं है, अभी तो आप लोगों के ऑनलाइन में लगी हुई हूँ क्योंकि मैं तो आई एम टीचिंग हियर। आपके वन शॉट, पॉडकास्ट, महा रिविजन, ठीक है, उन सब में अपन लगे हैं। कंप्लीट Botany भी रिवाइज कराऊंगी मैं महा रिविजन मैराथन में, क्वेश्चंस के थ्रू, 500 प्लस क्वेश्चंस के थ्रू पूरी Botany 1 या 2 मई को करेंगे अपन। ठीक है, जस्ट एक हफ्ते पहले, 4-5 दिन पहले पूरी Botany रिवाइज कर लेंगे। Ecology chapter organism and population कल कर लिया है, आज ये कर लिया है अपन ने, अब इकोसिस्टम और एनवायरमेंटल इशू दो चैप्टर बचे। Thank you, thank you Pritam. हाँ, पॉडकास्ट अच्छे लग रहे हैं, पॉडकास्ट काफी बच्चों का बहुत अच्छा रिव्यू आ रहा है, 30-40 मिनट में पूरा पूरा चैप्टर रिवाइज हो रहा है। मैंने कोशिश की है कि पॉडकास्ट में NCERT की एक एक लाइन आपको पढ़ा दूं मैं। पॉडकास्ट बहुत हेल्प करेगा, आखिरी के 5-6 दिन में भी बहुत हेल्प करने वाला है आपको। चलो आ जाओ, अब यहां पर आते हैं लास्ट टॉपिक पर। स्टूडेंट्स, biodiversity बचाने के लिए कुछ कॉन्फ्रेंसेस हुई हैं, हमें दो कॉन्फ्रेंस याद रखनी है। चलो लिखो मेरे साथ। पहली कॉन्फ्रेंस जो है उसे अर्थ समिट बोलते हैं और सेकंड कॉन्फ्रेंस को वर्ल्ड समिट बोलते हैं। अर्थ समिट जो है वो ब्राजील के रियो डी जैनेरो शहर में हुई है, रियो डी जैनेरो में 1992 में। और वर्ल्ड समिट जो है वो जोहान्सबर्ग साउथ अफ्रीका में हुआ है 10 साल बाद, यानी 2002 में, जोहान्सबर्ग साउथ अफ्रीका में। इसमें 190 से ज्यादा कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया था और ये कहा था कि हम 2010 तक जो biodiversity का लॉस हो रहा है लोकल लेवल पे, रीजनल लेवल पे, वर्ल्ड लेवल पर, उसको रिड्यूस करेंगे। पहली वाली में ये कहा था कि जो भी हम biodiversity का लॉस कर रहे हैं क्योंकि हम रिसोर्सेज यूज कर रहे हैं, उसे हम मेजर्स लेंगे कि हम यूटिलाइजेशन तो करें पर ऐसा करें कि biodiversity का लॉस ना उसे सस्टेन कर सके। तो ये डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं students, earth summit, world summit 1992, 2002, 10 साल बाद, Rio de Janeiro Brazil, Johannesburg South Africa. बताऊं कैसे याद करती हूं मैं?
पहले पृथ्वी बनी तभी तो दुनिया आई, तो पहले पृथ्वी, पहला अर्थ समिट है, बाद में वर्ल्ड समिट है। पहले पृथ्वी अर्थ समिट, बाद में वर्ल्ड समिट, 1992 और 2002। ठीक है, क्लियर हो गया अच्छे से? तो हमने क्या पढ़ा इस चैप्टर में, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट, पहले हमने biodiversity के तीन लेवल्स पढ़े, जेनेटिक लेवल पे, स्पीशीज लेवल पर मैं रिवाइज करा रही हूँ, और इकोलॉजिकल लेवल पर। जेनेटिक लेवल पे रीमा डिड पीसीआर, राइस की पचास हजार से ज्यादा वेराइटीज, मैंगो की हजार से ज्यादा वेराइटीज, और पीसीआर रोवोल्फिया वॉमिटेरिया, रिजर्पाइन का पोटेंसी और कॉन्सेंट्रेशन अलग अलग है। स्पीशीज लेवल पे एम्फीबियन वेस्टर्न घाट में ज्यादा स्पीशीज हैं बजाय ईस्टर्न घाट, और इकोलॉजिकल में इंडिया जो ट्रॉपिकल कंट्रीज है, कई तरह के इकोसिस्टम्स हैं, ज्यादा डाइवर्स है बजाय स्कैंडिनेवियन कंट्री लाइक नॉर्वे के। फिर हमने biodiversity के पैटर्न्स पढ़े, लैटिट्यूड इक्वेटर से पोल्स की तरफ जाने पे biodiversity डिक्रीज होती है, इसके एग्जाम्पल्स पढ़े। और species area relationship, rectangular hyperbola आएगा, एरिया बढ़ाने से स्पीशीज रिचनेस बढ़ती up to a certain level, Alexander von Humboldt ने बताया था। लॉग स्केल पे स्ट्रेट लाइन आएगी, log S is equal to log C plus Z log A. यहाँ पे z की वैल्यू छोटे एरियाज के लिए पॉइंट वन से पॉइंट टू है, बड़े एरियाज के लिए पॉइंट सिक्स से वन पॉइंट टू है। और एग्जाम्पल एक वन पॉइंट वन फाइव वाला दिया हुआ है फ्रूजीवोरस बर्ड्स और मैमल्स का कॉन्टिनेंट लार्ज लेवल पर। फिर हमने समझा biodiversity का इंपॉर्टेंस क्या है, जितनी ज्यादा biodiversity उतना स्टेबल इकोसिस्टम, स्टेबल इकोसिस्टम का क्या मतलब है उसे हमने समझा। ईयर टू ईयर वेरिएशंस कम होने चाहिए, रेजिस्टेंस रेजिलियंस होना चाहिए। ये बात हमें एक्सपेरिमेंटली दीपिका पादुकोण नहीं, डेविड टिलमैन ने बताई थी, लॉन्ग डोर एक्सपेरिमेंट्स करके आउटडोर प्लॉट्स पे। फिर हमने समझा की स्पीशीज का क्या इंपॉर्टेंस है। स्पीयर स्टैनफोर्ड के पॉल एहरलिक ने एयरप्लेन की एनालॉजी से हमें की स्टोन स्पीशीज के बारे में बताया था। फिर हमने इसमें एक और इंपॉर्टेंट बात की थी कि क्यों ट्रॉपिक्स में ज्यादा biodiversity है, क्योंकि speciation is a period of, is a matter of time, और यहाँ पे वेरिएशंस कम है ट्रॉपिक्स में, मोर स्टेबिलिटी है और प्लस सनलाइट ज्यादा है, प्रोडक्टिविटी ज्यादा है। फिर हमने बात की कि biodiversity का लॉस हो रहा है, कितनी स्पीशीज लॉस हुई है, रिसेंट एक्सटिंक्शन, उन सब की बात की, किस ग्रुप को कितना खतरा है डाइवर्सिटी लॉस का। और फिर हमने बात की फोर इवल क्वाड्रेट्स, चार रीजन जिसके कारण लॉस हो रहा है, habitat loss and fragmentation, over exploitation, co extinction and alien species invasion. फिर हमने बात की हमें क्यों बचाना है biodiversity को, क्यों बचाना है, narrowly utilitarian, F three C I D, broadly utilitarian, oxygen, pollination, aesthetic value and third ethical values के कारण। फिर हमने बात की कैसे बचाना है, ex situ in situ. Ex situ में zoological park, botanical garden, bank सारी, cryo preservation and safari parks. और इन सिटू में bio reserve, बायोस्फीयर रिजर्व 14 है, नेशनल पार्क्स 90 है और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज 448, समरी में लिखा है मोर देन 450 है। इसके अलावा सेक्रेड ग्रूव्स, उसके एग्जाम्पल्स पढ़े, एंड हॉट स्पॉट्स, हाई डिग्री है एंडेमिज्म की, हाई biodiversity है, लेस देन 2% एरिया है, 30% तक एक्सटिंक्शन रेट को कम कर सकते हैं। इंडिया में 3 है, टॉप पे हिमालय, ईस्ट में इंडो बर्मन और वेस्ट में वेस्टर्न घाट एंड श्रीलंका। और फिर हमने दो समिट्स की बात की, अर्थ पहले आई तो अर्थ summit and world summit 1992, 2002, Rio de Janeiro and, uh, Johannesburg South Africa. इसके साथ ही हमारा ये चैप्टर कंप्लीट होता है। चलिए आइए अब हम स्टार्ट करते हैं इसके क्वेश्चंस करना, ठीक है। चलो आ जाओ, मैं साइड हो जाती हूँ, आप लोग ट्राई करो। 2020 करिए ट्राई एवरीबडी। शेख, प्रीतम, सूरज, प्रणीत, काजल, अर्शिता, आ जाओ। Which of the following regions of the globe exhibits highest biodiversity? Globe पूरी दुनिया की बात कर रहे हैं, अमेज़न के जंगल। हमने क्या पढ़ा था? ट्री की 4 के बाद 4 स्पीच 0 लगा दो उतनी। इनवर्टिब्रेट्स की सवा करोड़ यानी सवा लाख से ज्यादा, ठीक है। चल आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करो try. 2019, Decline in the population of Indian native fish, introduction of Garius pinus in rivers of Yamuna is characterized by. इस गैर, क्लैरियस गैरी पाइनस को इंट्रोड्यूस किया यमुना की नदी में और कई सारी वहां की इंडिजीनस नेटिव रहने वाली मछलियां मरने लग गईं। किसका एग्जाम्पल है ये? एलियन स्पीशीज इन्वेजन का प्लेन वाला एग्जाम्पल हो गया, ठीक है। चलो आ जाओ नेक्स्ट करते हैं, करो try. 2019, Which of the following is most important cause for animal and plants driven to extinction? क्यों वो लुप्त हो रहे हैं? Most important cause. Cause तो ये दोनों हैं, पर मोस्ट इंपॉर्टेंट कौन सा पड़ा है? NCERT की लाइन है। मोस्ट इंपॉर्टेंट हैबिटेट लॉस या फ्रैगमेंटेशन। बहुत बढ़िया सम्राट, स्नेहा, राजेंद्र, मधु, प्रणेश, वेंकटेश, नामबेलाय, बहुत बढ़िया। चलो आ जाओ नेक्स्ट पढ़ते हैं। अलेक्जेंडर वॉन हेलमोंट ने पहली बार क्या बताया था? करेक्ट, करेक्ट आंसर चाहिए। नहीं, सूरज का सही है, प्रणीत का सही है, उत्तम, नामबिलाय, Abhinav, Sneha, Samrat, yes, species area relationship की बात की थी। चलो नेक्स्ट करें आगे। 2 नहीं आएगा, लॉ ऑफ लिमिटिंग फैक्टर कहां से आ गया यार?
Law of limiting factor थोड़ी आएगा। लॉ ऑफ लिमिटिंग फैक्टर किसने कहा दिया था, किस चैप्टर में पढ़ा है? लिख के भेजो कमेंट बॉक्स में जल्दी से, चलो लिख के भेजो। NEET 2020 का क्वेश्चन, मैं साइड में हो जाती हूँ। यस, नामबिलाई ने सबसे पहले सही आंसर दिया है, फोटोसिंथेसिस में फैक्टर्स में पढ़ा था। रोशन ने बिल्कुल सही आंसर दिया है, ब्लैकमैन ने दिया था law of limiting factor. Vedanshu ma'am, first of all thank you so much for making my chapter crystal clear. Anatomy, I read that chapter from many teacher several time but never understand. चलो मुझे बहुत खुशी है कि आपको वो चैप्टर आ गया और वो चैप्टर रुकावट नहीं डालेगा अपने सिलेक्शन में, ठीक है। नामबिला, यू आर ट्रू गुरुमा, बिकॉज आप सिर्फ bio ही नहीं आध्यात्मिक विद्या भी पढ़ाती हैं। Lucky to have you, God bless you, God bless you dear. चलो आ जाओ, आंसर्स दो सब लोग। देखो bio रिजर्व इन सिटू है, सेक्रेड ग्रूव भी इन सिटू है, सीड बैंक एक्स सिटू है, क्रायो प्रिजर्वेशन एक्स सिटू है। तो one sorry one and four, one and four, second सबने सेकंड दिया है, बहुत बढ़िया, वेरी गुड एवरीबॉडी। चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं अपन। 2019 का क्वेश्चन करो, सॉल्व करो। इसमें ना बड़े ध्यान से देख लेना कि नॉट पूछा है कि यस पूछा है, वो जरूर देख लेना। नोट्स की लिंक ओपन नहीं हो रही है, रोमन थैंक यू, नोट्स की लिंक ओपन नहीं हो रही, सबकी हो रही होगी, गूगल ड्राइव पे लिंक दी हुई है वो तो, है ना। चलो, not a method of in situ, ये तो इन सिटू है, ये भी इन सिटू है, ये भी इन सिटू है, ये एक्स सिटू है, एक्स सिटू, ठीक है, बहुत बढ़िया एवरीबॉडी, वेल डन। चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अर्थ समिट रियो डी जानेरो 1992, सब कुछ तो दे दिया, NCERT के शब्द पूछना चाह रहे हैं आपसे, लगाओ किसके लिए है ये। जब एनवायरमेंटल इश्यू पढ़ाऊंगी ना उसमें अपन बहुत सारे और समिट्स पढ़ेंगे, क्योटो प्रोटोकॉल पढ़ेंगे ग्रीन हाउस गैस कम करने के लिए, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल ओजोन डिप्लीशन को कम कम करने के लिए, तो वहां पर फिर ये दो biodiversity के आने चाहिए। Yes, biodiversity conservation and sustainable benefits के लिए। चल आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन करें अपन, करो करो सॉल्व सब। All are included in ex situ except, मतलब एक्स सिटू का फॉल्स पूछना है। बोटानिकल गार्डन है, सफारी पार्क है, सीड बैंक है, सेक्रेड ग्रूव इन सिटू होता है, sacred grove is in situ. बहुत बढ़िया, very good very good. One नहीं आएगा, वन नहीं आएगा, गड़बड़ नहीं करना, वन नहीं आएगा। चलो 2017 करो try. Which of the following is related to ex situ, यानी एक्स सिटू, ट्रू ट्रू पूछ रहे हैं एक्स सिटू में, जल्दी से आंसर्स दो।
रोशन का सही आंसर आ गया है मेरे पास, उत्तम का भी सही आ गया है, वेरी गुड प्रांजल, नंबलाय। देखो वाइल्ड लाइफ सफारी पार्क ये एक्स सिटू है, बाकी ये सब इन सिटू है। Himalayan region, rain forest, hot spots, ये तो उन्हीं का घर है, ठीक है। चलिए आइए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करो ट्राई। 2017, देखो कितने क्वेश्चंस आए हैं, तीन चार क्वेश्चंस तो आते ही आते हैं। Region of biosphere reserve where which is legally protected and no human activity. Transition zone में तो ह्यूमन रहते हैं, बफर जोन में कुछ एक्टिविटी डॉक्यूमेंट्री फोटोग्राफी के लिए जाते हैं, पर मेन जो सेंटर, सेंटर मतलब कोर एरिया है, वहां पे किसी को जाना अलाउड नहीं है, सिवाय जो मैनेजमेंट है, स्टाफ है, उसके अलावा किसी को अलाउड नहीं है। चलो 2022 NEET के तीनों क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। Habitat loss and fragmentation, over exploitation, alien species invasion and co-extinctions are causes for. कितना इजी, अगर चैप्टर का नाम भी आता है तो अपन आंसर लगा देंगे। <laughs> biodiversity लॉस के कारण। कितना इजी है, देखो 2022 का ही क्वेश्चन है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाओ, करो ट्राई। अगेन NEET 2022 का क्वेश्चन है, करो try. Not a method of ex situ. Yes, national parks, national parks in situ है, बाकी IVF in vitro fertilization body के बाहर कर रहे हैं यानी एक्स सिटू है, क्रायो प्रिजर्वेशन एक्स सिटू है, और micro propagation plant tissue culture कर रहे हैं, ये भी एक्स सिटू है, ठीक है। चलिए नाउ लास्ट NEET 2022 में तीसरा क्वेश्चन जो आया था, यहां से करिए सॉल्व। इन सिटू का मतलब पूछ लिया, what is in situ? In situ का मतलब नोट्स जो है डियर स्टूडेंट्स वो आपको आ, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में करके देखना तो लिंक मिल जाएगा, ठीक है। 2008 से लेके 2022 तक के PYQs करने हैं, इसके पहले के PYQs बिल्कुल नहीं करने हैं, तब बहुत ब्रॉड Syllabus था, अननेसेसरी टाइम वेस्ट होगा। ओनली हाई रिस्क नहीं, ओनली एंडेंजर्ड नहीं, ओनली एक्सटिंक्ट। एक्सटिंक्ट को कैसे कंजर्व करेंगे, वो तो लुप्त हो गई। यस, पूरे इकोसिस्टम को, इन सिटू मतलब पूरे के पूरे इकोसिस्टम को, उस पूरे जंगल को कंजर्व कर रहे हैं, ठीक है। हो गया clear? So with this students हमने कंप्लीट करा biodiversity and conservation, second chapter ecology का हमने पढ़ लिया। इकोसिस्टम और एनवायरमेंटल इश्यूज हमारा बचा है, और स्ट्रैटेजीज में प्लांट ब्रीडिंग में रिकॉर्डेड फॉर्म में आपको डलवा दूंगी। मजे आ रहे हैं। अब आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी इन सब चीजों को रिवाइज करने की। आज मैंने इवोल्यूशन पढ़ाया था कंपटीशन वाला पे महारिविजन के थ्रू, कल मैंने प्लांट किंगडम पढ़ाया था और उसके पहले एनिमल किंगडम पढ़ाया था, तो जिसे रिवाइज करना हो वहां से रिवाइज कर लेना। मेरी आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि इस समय प्लान्ड वे में पढ़ाई करिए प्लीज।
आपके पास पूरा लिखा होना चाहिए कि मैं आज क्या पढ़ूंगा, कल क्या पढ़ूंगा। ऐसा नहीं कोई भी लाइव क्लास हो रही है और आप वहां पर जा रहे हो। आपको अगर वो चीज रिवाइज करनी है तो ही आप वहां पर जाइए। जो टीचर को फॉलो कर रहे हैं उन्हीं एक टीचर को फॉलो करिए, पर ढंग से फॉलो करिए। Botany में हमने ऑलमोस्ट सारे चैप्टर्स का वन शॉट कवर कर लिया है, तो अब आप बहुत आराम से उनको जल्दी जल्दी से रिवाइज कर सकते हैं। आपके पास प्लानर होना चाहिए, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। और इस समय कोई भी स्टूडेंट कुछ नया मत पढ़िए। Don't read, don't study anything totally new. आपने सब कुछ एक बार पढ़ा है, बस उसी को हमें अच्छे से रिवाइज करना है। 2008 से लेकर 2022 तक के ही PYQs करने पर PYQs को समझ के करना है, समझते हुए करना है, ठीक है। अभी तो Physics वाला पे वन शॉट मैराथन्स चल रही हैं थ्योरी की, और फिर क्वेश्चंस की शुरू होगी। आई थिंक 26 या 27 से शायद क्वेश्चंस वाली कंपटीशन वाला पे शुरू होगी, वो आप जरूर ज्वाइन कर सकते हैं। Botany की उसमें मैं लूंगी कंप्लीट Botany का, ठीक है। Zoology के लिए पॉडकास्ट सुन सकते हो आप। Zoology Botany सभी चैप्टर्स, काफी चैप्टर्स मैंने पॉडकास्ट में कवर करे। चलो तो नेक्स्ट क्लास का आपके पास में नोटिफिकेशन आ जाएगा, इकोसिस्टम को हम पढ़ेंगे। और uh, मेरे रिजल्ट के दिन की स्टोरी बताइए, चलो अगले क्लास में बता दूंगी, ठीक है। बड़ी मजेदार स्टोरी थी रिजल्ट वाले दिन की, तो रात में पता चला था 8-9 बजे जाकर, वो अपन बता दूंगी आपको, पर पहले इतना पढ़कर आना। क्वेश्चंस पूछेंगे, क्वेश्चन का आंसर करोगे तो बता दूंगी, ठीक है। नोटिफिकेशन आ जाएगा अगली क्लास का माय डियर स्टूडेंट्स, और मिलते हैं जल्दी ही अपन। तब तक अच्छे से पढ़ते रहिए, सिस्टमैटिक पढ़ते रहिए, प्लान्ड वे में पढ़ते रहिए, पॉजिटिविटी के साथ पढ़ते रहो, स्माइल के साथ पढ़ते रहो, और टाइम वेस्ट नहीं करना है। जो अपना बेस्ट दे सकते हैं वो बेस्ट शॉट इस समय देना है अपने को, उसके बाद ईश्वर पर छोड़ देना है। एक पंख पर ध्यान देना है, दूसरा पंख तो ईश्वर का है, वो परफेक्ट है। Bye, God bless you all, love you all, thank you.